Good evening all of you, good evening. कैसे हैं सब लोग? Thank you for the appreciation Shreya. मुझे मज़ा तब आएगा जब आप लोग <clears throat> अच्छे मार्क्स लेके आओगे JEE Mains में, अच्छी सी पढ़ाई करके, चीज़ों को समझ के, अच्छी प्रैक्टिस करके जब आप एग्ज़ाम में अच्छा करोगे, that will be my reward. मुझे तो इनाम तभी मिलेगा ना जब तुम सारे के सारे मेंस को क्लियर कर दोगे पहली बार में, है ना। कैसे हैं सब लोग? डीपी भी करिए क्या? कुछ नए बच्चे भी हैं आज। हाँ हाँ बिल्कुल डिस्कस करेंगे। 17, 18, 19, 20 बड़े बढ़िया क्वेश्चन थे। हम्म, सबको ज्वाइन करने दो एक बार। तुमने कर लिया क्या सारे बेटा? सारे हो गए क्या या कोई अटक गया? अच्छा, आवाज़ और वीडियो क्वालिटी सब ठीक आ रही है क्या? बताना ज़रा चैट में। 20 वाला अटक गया। करेंगे, चलो करेंगे, आज करेंगे डिस्कस। इजी थे JEE Mains के क्वेश्चन थे, not so easy पर हाँ डूएबल थे, डूएबल थे। अगर आपने सारी चीज़ों को ध्यान से पढ़ा और समझा है तो बड़े आराम से हो जाएंगे। 17 का आंसर बता रहे हो, मैं बताऊंगा, बताऊंगा अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, सबको आने दो। पर एक बात very very important for clearing JEE. Hi Vashisht, hi Naman, कैसे हो बेटा? <clears throat> प्रैक्टिस बहुत ही अहम हिस्सा है जेईई क्लियर करने का, चाहे मेंस की बात करो चाहे एडवांस की बात करो, practice is the most important thing you should be part of. You are new to class S S, welcome. अच्छा, एक और रिक्वेस्ट है सभी बच्चों से। हाय दीपक, अपना अपना नाम लिखते जाओ साथ में, या क्वेश्चन भी जब मैं क्वेश्चन दूँ आज की क्लास में तो अपना नाम साथ में लिखते जाना और बताते जाना क्या आंसर आ रहा है। आज की क्लास में आपको बता दूं बड़ी ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की क्लास अगर आपने पूरी ढंग से अटेंड कर ली तो 4 नंबर पक्के हैं JEE Mains में, पक्के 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 पक्के। लिमिट का सवाल कहीं रुकेगा ही नहीं अगर आज की क्लास आपने ध्यान से सुन ली और ध्यान से अटेंड कर ली तो। इन the same way कल अपनी क्लास होने वाली है मैथमेटिकल रीजनिंग की। अगर कोई मेरे से पूछे कि सर JEE Mains का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है, तो मैं कहूँगा मैथमेटिकल रीजनिंग है। सोचो क्यों? क्योंकि एक क्वेश्चन पक्का आता है और वो क्वेश्चन करने लायक होता है, तो बड़े इजीली 4 नंबर स्कोर किए जा सकते हैं अगर आपको मैथमेटिकल रीजनिंग के फंडामेंटल्स मतलब फीलिंग अगर आ रखी हो तो। कल वाली क्लास भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, आज वाली क्लास भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हाय विष्णु, क्योंकि <clears throat> आज वाली क्लास पूरी अटेंड करने के बाद गारंटी ले रहा हूं मैं, guarantee guarantee, good evening Jai, guarantee ले रहा हूं कि लिमिट का अगर सवाल आया JEE Mains में तो अटकेगा ही नहीं, और लिमिट का सवाल पक्का आएगा। क्यों? क्योंकि लिमिट, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी ये तीनों लिमिट के ऊपर ही तो बेस्ड है।
कम से कम एक सवाल तो पक्का ही आएगा। अनसिविलाइज्ड लैंग्वेज यूज ना करें बेटा, अच्छे कॉलेज में जाने वाले हैं, अच्छे बड़े सपने देख रहे हैं। This all small things matter, really matter. DPP done, well done, very good, बहुत बढ़िया। ग्लिच आ रहा है क्या? सभी को आ रहा है क्या? I did my BTech from IIT Delhi 2003 में जेई दिया था मैंने। Good evening, good evening. Tips to new joiners, अभी बताता हूँ टिप्स, बने रहना मेरे साथ, अभी बताता हूँ। तो आज अपन स्टार्ट करेंगे Limits and Derivatives का सेकंड पार्ट। लिमिट को सॉल्व करने के जो बहुत सारे मेथड होते हैं उनमें से कुछ मेथड तो अपन ने लास्ट क्लास में डिस्कस कर लिए थे, कुछ मेथड बचे हुए हैं, लेकिन जो न्यू कमर्स हैं उनको मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। I am Nitesh Jakhar, I am BTech from IIT Delhi और 2003 में my all India rank was 1161। उस टाइम जेई सब्जेक्टिव हुआ करता था। तो सब्जेक्टिव में तुम समझ रहे हो ना कि ऑब्जेक्टिव में तो आदमी तुक्का भी लगा सकता है, सब्जेक्टिव में तुक्का नहीं लगा सकता। इसलिए मैं जब क्वेश्चन दूँगा आपको तो I don't prefer कि मैं आपको ऑप्शंस दूँ ताकि आप खुद से सही आंसर निकालना सीखो, उसकी कोशिश करो, ठीक है। लाइव क्लास की बेस्ट प्रैक्टिसेस, जो नए बच्चे कह रहे हैं कि सर क्लास का मैक्सिमम बेनिफिट लेने के लिए हमारे पास, हमारे लिए क्या टिप्स हैं, तो बिल्कुल यही टिप्स हैं, सिंपल सी टिप्स कि भी क्लास ऑन टाइम, पूरा लेक्चर देखो। अगर क्लास मिस हो जाती है किसी कारण से, you can always see the recording also. Previous class के टॉपिक्स को रिवाइज करके आओ, क्योंकि प्रीवियस क्लास में अपन ने Limits के कुछ पार्ट पढ़े थे, वो पार्ट आज काम में आने वाले हैं। Be polite with your peers and teachers on the chat, do not use uncivilised language, do not spam. My doubt section एक बड़ा यूनिक सेक्शन है जहां पर राइट now और भी टीचर्स अवेलेबल हैं, जो पर्टिकुलर आपका कोई डाउट होगा तो उसको वहां पे सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। क्रोम या फायरफॉक्स में चलाओगे तो क्लास बड़ी स्मूथ चलेगी, एंड्रॉइड वर्जन 6 या अबव में चलाओगे तो क्लास बड़ी स्मूथ चलेगी, और five M B P S speed या उससे ऊपर आपकी स्पीड है तो क्लास बड़ी स्मूथ चलेगी, ठीक है। चलो पहले अपन करते हैं डीपीपी डिस्कस। पांच क्वेश्चन थे, पांचों के पांचों डिफरेंशिएशन पे बेस्ड थे। आज जो डीपीपी दूंगा वो Limits के ऊपर बेस्ड होगी। अच्छे क्वेश्चन थे, कुछ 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 सिंपल भी थे, कुछ अच्छे भी थे, कुछ JEE Mains में आने लायक भी थे। बताओ पहला क्वेश्चन बताना है या हो गया? पहला क्वेश्चन बताना है या हो गया? 2 एंड 3 बताना है, पहला नहीं बताना होगा, पहला क्लियर है, ठीक है। चलो दूसरा क्वेश्चन देखो जरा। दूसरे क्वेश्चन में यार बड़ी काम की बात है, ध्यान से देखना। ऊपर है साइन की power four x plus sine square x plus one, divide में है sine square x plus sine x plus one. क्या कहा था मैंने पिछली क्लास में कि डिवीजन रूल लगाना पड़े तो मैं उसको अवॉइड करना चाहता हूं। याद करो x की power four plus x square plus one के तो फैक्टर हो जाते हैं, लेकिन x square plus x plus one के फैक्टर नहीं हो पाते हैं। इसके फैक्टर कैसे होते हैं? एक्स स्क्वायर ऐड किया और एक्स स्क्वायर सब्ट्रैक्ट किया, तो ऐड जो किया है वो एक्स स्क्वायर प्लस वन के होल स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा और माइनस में जो एक्स स्क्वायर पड़ा हुआ है वो इसको a square plus b square की फॉर्मेट में बना देगा, a square minus b square की फॉर्मेट में बना देगा। तो इस तरह से उसके फैक्टर हो जाएंगे। तो सिमिलरली देखो न्यूमरेटर वैसा ही तो है, कुछ पावर फोर फिर स्क्वायर प्लस वन, तो उसके फैक्टर हो जाएंगे sine square x plus sine x plus one into sine square x minus sine x plus one, और डिवाइड में पड़ा हुआ है sine square x plus sine x plus one. तो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट तो पूरा कैंसिल हो गया, अब तो बचा है सिर्फ sine square x minus sine x plus one. इसके आगे बताऊं या हो जाएगा? हेलो आयुष्मान, है रणवीर। क्वेश्चन नंबर टू पूछा था केपी ने, केपी अब इसके आगे हो जाएगा कि बेटा बताना फटाफट। यही स्टेप हो सकता है कि तुमने मिस किया हो। केपी क्वेश्चन नंबर टू पूछा था तुमने, फटाफट से जवाब दे दो, हो जाएगा ना अब तो? <clears throat> हो जाएगा, well done. Question number three तो हो ही गया होगा, बहुत सिंपल था। क्वेश्चन नंबर फोर पूछा है कुछ, कुछ बच्चों ने, देखो जरा question number four. Question number four है x cos y, x cos y plus y cos x is equal to pi के बराबर दे रखा है। कुछ ऑप्शन पूछे हैं, वाई डैश जीरो निकालना है एक तो, वाई डैश जीरो निकालना है और वाई डबल डैश जीरो निकालना है। ध्यान से देखना भैया, डिफ्रेंशिएट कर दें डायरेक्टली, तो ये बन जाएगा cos y plus x into minus sine y into y dash plus y into minus sine x plus cos x into y dash is equal to zero. X equal to zero पे चेक करना है तो x equal to zero put तो कर दूंगा, लेकिन y पता नहीं कितना आएगा, तो यहां पे अपन डाल के देख लेते हैं x equal to zero. X को जीरो डालता हूं तो ये बन गया माइनस वाई, नहीं सॉरी वाई, कॉस एक्स तो वन हो गया ना, तो y is equal to pi. ये रिलेशन अपन यूज करने वाले हैं कि x जब जीरो है तब y की वैल्यू पाई के बराबर है, तो y की वैल्यू पाई डाल देते हैं यहाँ पर। कॉस वाई हो जाएगा माइनस वन, ये वाला पार्ट तो जीरो हो गया, ये वाला पार्ट भी जीरो हो गया, कॉस एक्स की वैल्यू वन और y dash plus y dash at zero, x की वैल्यू जीरो डाली ना, तो वाई डैश एट जीरो बोल रहा हूं मैं, इज इक्वल टू जीरो, यानी कि वाई डैश जीरो की वैल्यू आ गई वन के बराबर। समझ गए क्या? वाई डैश जीरो वन आ गया, वाई डबल डैश और निकालना है तो इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दो। अब बताओ केपी तुमने पूछा था क्वेश्चन नंबर फोर, इसके आगे बताऊं या हो जाएगा अब?
हो जाएगा ना इसके बाद? श्रेया भी बोल रही है हो जाएगा, वेल डन, हो जाएगा, बहुत बढ़िया, वेल डन, बहुत बढ़िया। लेकिन इसको करना जरूर, घर पे जाके दोबारा इसका वाई डबल डैश वाला पार्ट तुम्हारे लिए छोड़ रहा हूँ, उसको जरूर जरूर करना, बड़ा इंटरेस्टिंग है। ठीक, डीपीपी कहाँ मिलेगी मैं लास्ट क्लास क्लास में बता दूंगा। <clears throat> अच्छा, क्वेश्चन नंबर फाइव में किसी को doubt? Question number five, question number five में डाउट किसी को नहीं? वेल डन, चलो आगे बढ़ते हैं फिर। लास्ट क्लास में कुछ चार बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दिए थे मैंने। पहला क्वेश्चन <clears throat> पहला क्वेश्चन है ए और बी की वैल्यू निकालने का। ए की वैल्यू वन आती है, बी की वैल्यू माइनस टू आती है, बताना किस किस का निकला, किस किस का निकला। A equal to one and B equal to minus two. इस तरह के क्वेश्चंस JEE Mains में बड़े फ्रीक्वेंट हैं, दो तीन बार आ चुके हैं। बताना है क्या? नहीं, ये टॉपिक बेटा ट्वेल्थ क्लास के लिए है। बताना है क्या? बत-, फटाफट से बोलो, बताना है क्या? हर्षिता का आ गया, श्रेया का आ गया, वेल डन वेल डन। जिसका नहीं आया वो बता देना भैया, इजी था वैसे, नहीं, no need, well done well done. चलें आगे, बहुत बढ़िया। जो लोग नो सर बोल रहे हैं वो बताऊं सर, ओके चलो देख लो। एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी है तो एलसीएम ले लिया अपन ने, बन गया x cube plus one minus a x plus b into x square plus one divided by x square plus one. Limit है एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी, ठीक है। एक्स क्यूब के कोफिशिएंट इकट्ठे कर लेते हैं, या चलो इसको एक्सपेंड कर लेते हैं एक बार, माइनस ये बन जाएगा a x cube plus b x square plus a x plus one whole divided by x square plus one. तो limit x tending to infinity बना। एक्स क्यूब के साथ क्या क्या आ रहा है, वन माइनस ए आ रहा है और माइनस में बी एक्स स्क्वायर आ रहा है, माइनस में ए एक्स आ रहा है, this should be B, और साथ में आ रहा है वन माइनस बी। देखते जाना कोई गड़बड़ ना हो, एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब याद करो एक ऐसा क्वेश्चन किया था अपन ने, limit x tending to infinity, ऊपर कुछ इस तरह की टर्म्स हैं, नीचे कुछ इस तरह की टर्म्स हैं, उसकी वैल्यू फाइनाइट आई थी। क्यों फाइनाइट आई थी? क्योंकि ऊपर भी तीन डिग्री का है, नीचे भी तीन डिग्री का है। तीन डिग्री वाला कॉमन निकाला था, एक्स क्यूब वाले कोफिशिएंट बच गए थे, बाकी सारी टर्म जीरो बन रही थी। सेम यहाँ पे होगा, देखो ऊपर से अगर मैं हाईएस्ट पावर बताया था ना, एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी, तो हाईएस्ट पावर बाहर निकालना, तो हाईएस्ट पावर अगर बाहर निकालूंगा तो ऊपर तो तीन तीन पावर बाहर निकलेगी, नीचे दो पावर बाहर निकलेगी, अल्टीमेटली ऊपर एक एक्स बच जाएगा। ऊपर जो एक्स बच जाएगा वो एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी होने की वजह से इस पूरी लिमिट को इनफाइनाइट बना रहा होगा। लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है कि लिमिट की वैल्यू फाइनाइट आनी पड़ेगी। तो सोचो फाइनाइट कब आएगी, बताओ जल्दी से, फाइनाइट कब आएगी, क्या होना पड़ेगा ताकि लिमिट की वैल्यू फाइनाइट आ जाएगी, बताओ।
एक्स क्यूब का कोफिशिएंट अपन को जीरो करना पड़ेगा, तो ए इक्वल टू वन करना पड़ेगा। एक पार्ट तो हो गया, ए को वन करते ही बचेगा क्या, बचेगा minus b x square minus b x square minus a x plus one minus b बच जाएगा और नीचे बच जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब मैं limit x tending to infinity में ऊपर से एक्स स्क्वायर कॉमन निकालूंगा अगर, तो अंदर बचेगा minus b plus a upon x, minus के साथ आएगा ये वाला पार्ट, नहीं माइनस कॉमन निकाला ना, ठीक तो है, तो प्लस में यहाँ पे sorry this should be minus, minus a by x और वन माइनस बी के साथ नीचे आ जाएगा एक्स स्क्वायर। पूरे के डिवाइड में one plus one by x square है और एक्स जब इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा होगा तो ये एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर तो कैंसिल होगा, जो नीचे एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर वाला पार्ट कैंसिल, ये वाला पार्ट जीरो, ये वाला पार्ट भी जीरो, लिमिट बचेगी अपने हिसाब से सिर्फ माइनस बी, और दे रखा है ये टू के बराबर, यानी बी की वैल्यू आनी चाहिए माइनस टू के बराबर। क्लियर हुआ क्या? नहीं, कंटिन्यू वॉचिंग ऑन ट्विच की जरूरत नहीं है, आप पेज को रिफ्रेश कर दो तो हो जाएगा। एक आध बार एग्जिट, एग्जिट करना तो डायरेक्टली उसको रिफ्रेश कर दोगे तो हो जाएगा बेटा। किसने पूछा था क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्लियर होगा? चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number eighteen, easily solvable question है विदाउट यूजिंग पेन। कैसे? जो लास्ट क्लास में अपन ने ट्रिक डिस्कस की थी कि एक्स की हाईएस्ट पावर को कॉमन निकाल दो, वही वाला काम करना है। नीचे से भी एक्स की हाईएस्ट पावर वन ही है, तो one plus cos square x divided by x और साइन एक्स भी हो रहा है एक्स से डिवाइड। पूरी चीज भले ही रूट के अंदर पड़ी हुई है, लेकिन अपन को तो रूट के अंदर वाली चीज से मतलब है ना। एक्स और एक्स कैंसिल हुआ, एक्स अगर इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा तो ये वाला पार्ट तो जीरो को अप्रोच करेगा, क्योंकि साइन एक्स तो फाइनाइट होता है, माइनस वन से वन के बीच में फाइनाइट रहता है, नीचे उसके इन्फिनिटी आ रहा है तो जीरो हो जाएगा। उसी तरह से कॉस स्क्वायर एक्स भी फाइनाइट रहता है, तो नीचे वाला पार्ट इन्फिनिटी होने की वजह से पूरा जीरो हो जाएगा, बचेगा सिर्फ वन, वन का अंडर रूट भी लोगे तो भी वन ही आंसर आएगा। क्लियर? चलिए आगे। ये क्वेश्चन किस किस से पहली बार में, पहली बार में आंसर आ गया था? आंसर बता रहा हूं मैं, आंसर इज माइनस वन। किस किस से पहली बार में आंसर आ गया था बताना जरा, किस किस से पहली बार में आंसर आ गया था इस वाले क्वेश्चन का? आंसर माइनस वन है। एस के का आया, एच जी का आया, पहली बार में आया था, बहुत बढ़िया। विष्णु का भी आया, श्रेया का भी आया। ये इनाम जीतने लायक प्राइज है। अगर मैं आपके सामने बैठा होता तो मैं जरूर आपको इनाम देता। देखो कैसे करना है फटाफट से। पहली बात तो ये कि एक्स जब माइनस इन्फिनिटी को टेंड कर रहा है तो इस मॉडुलस को हटाकर अपन माइनस लगा दें तो बन गया एक्स की power four sine one by x plus x square divided by one minus x cube. और जब limit x tending to infinity हो, इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी एक ही बात है, तो हाईएस्ट पावर को बाहर निकाल लेना, हाईएस्ट पावर एक्स की पावर फोर बाहर निकाली तो बना sine of one by x plus यहाँ पे बचा one by x square divide में एक्स की पावर तीन बाहर निकाली तो बचा one by x cube minus one. Limit है x tending to minus infinity, लेकिन जब एक्स क्यूब और एक्स की पावर फोर आपस में डिवाइड हो रहे हैं तो ऊपर एक एक्स बच गया। देखो ऊपर जो एक्स बच गया, ये इसको अगर मैं अंदर लेके जाऊंगा तो बचेगा limit x tending to minus infinity x into sine of one by x. यहां पर वन बाई एक्स बचा है, डिवाइड में one by x cube minus one है। ध्यान से अगर देखोगे तो ये तो हमें परेशान नहीं कर रहा, ये तो जीरो को टेंड कर रहा है, इसको कोई दिक्कत नहीं है। ये भी जीरो को टेंड कर रहा है, इसको भी कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत तो यहाँ पर है क्योंकि ये इन्फिनिटी इंटू जीरो की फॉर्मेट बन रही है। एक्स तो इन्फिनिटी है और वन बाई एक्स जीरो है और साइन जीरो की वैल्यू जीरो है। तो अपन एक काम करते हैं, इस साइन इसको लिख देते हैं अपन sine of one by x whole divided by one by x. ध्यान से देखो, अब ये साइन के अंदर वाली चीज जीरो को अप्रोच कर रही है और सेम ही चीज नीचे लिखी हुई है। अगर आपको याद हो तो एक स्टैंडर्ड लिमिट होती है जिसकी वैल्यू वन होती है। हालांकि अपन ने पढ़ा नहीं अभी तक, लेकिन आपने ये पढ़ रखा होगा। तो यानी <clears throat> ऊपर वाला तो बन रहा है वन प्लस जीरो और नीचे वाला बन रहा है जीरो माइनस वन, यानी कि आंसर आया माइनस वन के बराबर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number twenty, A is equal to one, B is equal to minus four. कहा था मैंने कि इस तरह के क्वेश्चन जेईई मेंस में अक्सर आते हैं। ऐसा ही क्वेश्चन मैं आपको करके दिखा चुका हूं। Question number seventeen, question number twenty का आंसर नोट कीजिए, ये आपसे हो जाना चाहिए था। क्लियर? वंस अगेन कौन सा वाला पार्ट बेटा हो गया था ये वाला part? Well done, well done. Question number twenty आपसे हो जाना चाहिए था, अगर नहीं हो पाया है तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के बिल्कुल सिमिलर है। और ध्यान रखना इस तरह के क्वेश्चन जेईई मेंस में दो तीन बार आ चुके हैं, इसलिए लास्ट वाला पार्ट चलो देख लो। लास्ट वाला पार्ट ये जो है, ये वाला पार्ट कह रहे हो क्या, x sine one by x वाला एस एस, ये लास्ट वाला पार्ट यानी x sine one by x वाला कह रहे हो। चलो मैं एक्सप्लेन कर देता हूं दोबारा। X into sine one by x जो है, एक्स टेंड कर रहा है इन्फिनिटी को, तो ये इन्फिनिटी इंटू जीरो की फॉर्मेट बन रही है। अपन ने क्या किया, जो ऊपर एक्स था उसको नीचे लाके अपन ने वन बाई एक्स बना दिया। अब जब एक्स इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है तो साइन के अंदर वाली चीज जीरो को अप्रोच कर रही है और सेम चीज नीचे लिखी हुई है, तो ये साइन टी अपॉन टी वाली फॉर्मेट बन रही है when t is tending to zero. एक स्टैंडर्ड लिमिट होती है, इसकी वैल्यू वन होती है, अगर आपने पढ़ी हुई हो। अगर नहीं पढ़ रखी है तो आज उसको पढ़ने वाले हैं। ठीक, चलिए अब अपन बात करते हैं आज क्या क्या सीखने वाले हैं अपन। स्टैंडर्ड Limits का इस्तेमाल सीखने वाले हैं, सब्स्टिट्यूशन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है उसको सीखने वाले हैं, वन की पावर इन्फिनिटी लिमिट कैसे सॉल्व करनी है उसको सीखने वाले हैं, एफ एक्स की पावर जी एक्स कैसे सॉल्व करनी है, और एक रामबाण है, रामबाण है L'Hospital's rule, सही में बहुत ही काम की चीज है, वो सीखने वाले हैं, और सैंडविच थ्योरम सीखने वाले हैं। सैंडविच थ्योरम बड़ी इंटरेस्टिंग है। देखो स्टैंडर्ड Limits में sine x upon x when x is tending to zero, sine x upon x हो या टेन एक्स अपॉन एक्स हो या tan inverse x upon x हो या sine inverse x upon x हो, सबकी वैल्यू होती है वन के बराबर। X tending to zero e की power x minus one upon x, इसकी वैल्यू होती है वन के बराबर। X tending to zero L N one plus x upon x, इसकी वैल्यू होती है वन के बराबर। और x tending to zero e की पावर एक्स ना होकर अगर वो ए की पावर एक्स हुआ तो आंसर वन होने की बजाय वो एल एन ए के बराबर आ जाएगा। ये सारी स्टैंडर्ड Limits आपको याद होनी चाहिए, याद है ना? स्टैंडर्ड Limits सारी याद हैं कि नहीं है? इन्फिनिटी के लिए नहीं, सारी टेंडिंग टू जीरो है, ध्यान से देखो। चलिए मैं चैट को ऑफ कर रहा हूं थोड़ी देर के लिए और बड़ा इंटरेस्टिंग रिजल्ट दिखाने वाला हूं। ये लिमिट तो अपन ने याद कर ली, पर इसका एक विजुअल प्रूफ देखते हैं आज, विजुअल प्रूफ, ठीक है। देखो ग्राफ बनाया मैंने, ये वाला ग्राफ बनाया साइन एक्स का और ये वाला बनाया y equal to x का। ऊपर लिमिट में देखो, ऊपर साइन एक्स है, डिवाइड में x है। अपन कह रहे हैं कि जब x zero को टेंड करेगा तो दोनों सेम बन जाएंगे, इसीलिए तो लिमिट की वैल्यू वन आएगी। देखो ध्यान से, ध्यान से देखो, ये साइन एक्स का ग्राफ है और ये रेड वाला जो है एक्स का ग्राफ है। जब x zero की तरफ अप्रोच कर रहा है, आपको दोनों ग्राफ सेम बनते हुए दिख रहे हैं। देखो सेम बन गए हैं थोड़ी देर के लिए। अगर मैं जूम भी करके दिखाऊं, अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं, ये देखना ध्यान से, जूम कर रहा हूं, जूम कर रहा हूं, जूम कर रहा हूं, x की वैल्यू बहुत ही छोटी है, टेंडिंग टू जीरो है। उस टाइम पे दोनों ग्राफ, दोनों ग्राफ बहुत थोड़ी सी देर के लिए दोनों ग्राफ सेम बन गए हैं। सेम बनने का मतलब जो वैल्यू साइन एक्स की है वही वैल्यू एक्स की है, इसीलिए तो x tending to zero पे साइन एक्स अपॉन एक्स किया तो वैल्यू वन आएगी। एक और इंटरेस्टिंग रिजल्ट देखना आपकी बार। अब की बार ये वाला जो ग्राफ बनाया मैंने, ये वाला <clears throat> ये वाला जो ग्राफ है ये साइन ऑफ एक्स स्क्वायर का ग्राफ है और ये वाला ग्राफ है एक्स स्क्वायर का। मैं ये कहने जा रहा हूं कि limit x tending to zero sine of x square divided by x square, ये भी वन आएगा। क्यों आएगा? दिख रहा है ना, दिख रहा है ना कि जब x zero के पास गया तो साइन ऑफ एक्स स्क्वायर का ग्राफ और एक्स स्क्वायर का ग्राफ दोनों एक जैसे बन गए, जीरो के बिल्कुल आसपास, इतने से एरिया में देखो दोनों ग्राफ सेम बन गए हैं, तो सेम बन गए तो दोनों को डिवाइड करने पर वैल्यू जीरो आ जाएगी। ये क्यों बताया मैंने आपको? क्योंकि इससे मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट आपको बताने वाला हूं कि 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 ध्यान से देखना और ध्यान से सुनना। Limit X tending to a, sine के अंदर कोई फंक्शन हो x का, सेम फंक्शन नीचे डिवाइड हो रहा हो, इसकी वैल्यू भी वन आएगी। आएगी क्या? जरूरी नहीं है, तभी वन आएगी जब x tending to a होने पर साइन के अंदर वाली चीज जीरो को अप्रोच कर रही हो। नहीं समझे? दोबारा समझना। मैंने ये कहा कि limit x tending to zero, x tending to zero नहीं, x tending to ए, कोई भी वैल्यू हो रही है x की, साइन के अंदर अगर कोई फंक्शन है x का और सेम फंक्शन नीचे डिवाइड में है तो इसकी वैल्यू भी वन आएगी, given that, given that x tending to a पर साइन के अंदर वाला जो फंक्शन है वो जीरो को टेंड कर रहा हो। ये बड़ी काम की चीज है। एक और काम की बात देखना, अब की बार जो मैंने ग्राफ बनाया है, अब की बार मैंने ये ग्राफ बनाया है साइन एक्स के होल स्क्वायर का ग्राफ बनाया है, और ये वाला तो समझ ही गए होगे, ये तो y equal to x square का ग्राफ है। तो ध्यान से देखो, limit x tending to zero, अब की बार साइन एक्स पूरे का होल स्क्वायर है, पिछली बार साइन ऑफ एक्स स्क्वायर था, अब की बार साइन एक्स पूरे का होल स्क्वायर है, और नीचे भी एक्स स्क्वायर पड़ा हुआ है। अब भी अगर मैं, अब भी अगर मैं जीरो के आसपास देखूं तो दोनों ग्राफ सेम बनते हुए दिख रहे हैं जीरो के आसपास। तो जब x की वैल्यू जीरो को टेंड करेगी तो दोनों ग्राफ सेम बनेंगे, यानी कि दोनों को डिवाइड करोगे तो वैल्यू वन आ जाएगी। कहने का मतलब ये है कि limit x tending to zero sine x का अगर होल स्क्वायर है तो नीचे भी हमें x का होल स्क्वायर ही चाहिएगा, तभी हम लिमिट को वन कह पाएंगे। चैट को मैं ऑन कर रहा हूं, बताना ये वाला फंडा समझ में आया कि नहीं आया, बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो ये कि ऊपर अगर साइन के अंदर कोई फंक्शन है तो आपको नीचे भी सेम फंक्शन चाहिए उस लिमिट को वन बोलने के लिए। और दूसरी बात ये कि साइन के ऊपर जितनी पावर है नीचे भी उतनी ही पावर चाहिए उस लिमिट को सेम बनने के लिए। समझ गए? लास्ट स्लाइड, ये लो लास्ट स्लाइड। लास्ट स्लाइड ये थी कि x tending to a पर साइन के अंदर अगर कोई फंक्शन है तो नीचे सेम फंक्शन होना चाहिए, तो अपन वन बोल पाएंगे, given that x tending to a पर एफ एक्स जीरो को टेंड कर रहा हो। रुक रुक के चल रहा है, सिर्फ आर आर के रुक रुक के चल रहा है, बाकी सबका इन्फिनिटी के लिए बाद में डिस्कस करेंगे। मुझे बताना बाकी सबका स्मूथ चल रहा है क्या? बाकी सबका रुक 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 के चल रहा है या स्मूथ चल रहा है बाकी सभी का? बताना फटाफट से।
यस सर का मतलब रुक के चल रहा है या स्मूथ चल रहा है? ए बी का स्मूथ चल रहा है, सही चल रहा है, सही चल रहा है, सही चल रहा है। ट्विच इज कमिंग, स्मूथ नहीं चल रहा है, स्मूथ है, स्मूथ है। काफी लोग, लगभग सभी लोगों का स्मूथ है यार। अगर, अगर आप ऐप पे देख रहे हो तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐप को एग्जिट करके एक बार ऐप को दोबारा स्टार्ट करो। अगर ब्राउजर पे देख रहे हो तो ब्राउजर को क्लोज करके कुकीज क्लियर कर लो, कुकीज क्लियर कर लो, फिर दोबारा एक बार ब्राउजर पे चलाओ तो चल जाएगा। ठीक है, ट्विच वाला पॉप नहीं आना चाहिए, कहीं कुछ गड़बड़ है, कुकीज क्लियर कर लो, ब्राउजर में जाओ, कुकीज क्लियर कर लो। हाँ चल रहा है, सब चल, चल रहा है, चल रहा है, चलेगा, चलेगा, बिल्कुल चलेगा। कहीं आपके एंड पे दिक्कत है बेटा, बाकी सब बच्चों का ठीक चल रहा है। चलो तो अपन ने ये बात की <clears throat> कि साइन एक्स अपॉन एक्स की लिमिट की वैल्यू वन क्यों होती है, ग्राफ से देखा आपने, समझा। अब बात करते हैं दूसरी वाली जो लिमिट थी, limit x tending to zero e की power x minus one upon x. ये देखो, ये वाला ग्राफ भी बनाया है, ये जो रेड वाला ग्राफ है ये ई की पावर एक्स माइनस वन का ग्राफ है, ये है ई की पावर एक्स माइनस वन का ग्राफ, और ये वाला y इक्वल टू एक्स का ग्राफ है। यहां भी देखो जीरो के आसपास जब पहुंच रहे हैं अपन तो दोनों ग्राफ सेम बन रहे हैं थोड़ी सी देर के लिए। दोनों ग्राफ अगर सेम बन रहे हैं इसका मतलब <clears throat> इसका मतलब x के x जब जीरो के आसपास होगा तो दोनों को डिवाइड करने पर वैल्यू वन आएगी। समझ गए? बहुत बढ़िया। चलो क्वेश्चन आ गया आपके सामने JEE Mains 2013 का, जो अपन ने अभी सीखा है थोड़ा सा वो इस्तेमाल करना और थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री इस्तेमाल करना, फटाफट हो जाएगा। देखते हैं किसका आंसर आता है सबसे पहले। देखते हैं सबसे पहले किसका आंसर आता है। अगर आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो मैं इन्फॉर्म कर देता हूं, टेक्निकल टीम को इन्फॉर्म कर देता हूं, वो लोग चेक कर लेंगे if there is some problem. आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करिए फटाफट। रोहन का दो आया है, और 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 अपना अपना नाम भी लिखते जाओ साथ में यार। एरोन का भी दो आया है, एक के सृष्टि का दो आया है, वन आया है एम आर का, थोड़ा गड़बड़ है यार, कहीं गड़बड़ है, कुछ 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 नहीं। नोट्स को लिखने की जरूरत नहीं है, जो मैं आपको लिख रहा हूं आपके सामने ये सारी की सारी चीजें आपके पास पहुंच जाएंगी, आप तो बस क्वेश्चन को सॉल्व करके उस पर फोकस करो। यशोधन, हर्षिता, हर्षित टू, अमान टू, गोविंद, ऋषिकेश, अरविल, सबका टू आ रहा है। Well done guys, well done. This question was really easy but mains में आ रखा है और आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपने सारी चीजें ध्यान से सुनी तो मेंस के क्वेश्चन क्रैक हो जाएंगे फटाफट से। क्या दिल में ख्याल आया पहली बार, one minus cos two x को क्यों ना अपन टू साइन स्क्वायर एक्स लिख लें। देखो थ्री प्लस कॉस एक्स तो कुछ परेशान ही नहीं कर रहा है ना, एक्स टेंडिंग टू जीरो पे ये तो कोई परेशान ही नहीं कर रहा है, तो यहां तो आप एक्स की वैल्यू जीरो पुट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यानी थ्री प्लस वन बन गया, डिवाइडेड बाई एक्स और टेन के साथ है फोर एक्स। अभी जो टेन के साथ फोर एक्स है इसको मैं फोर एक्स से नीचे डिवाइड कर रहा हूं और फोर एक्स से ऊपर मल्टीप्लाई कर रहा हूं। क्यों कर रहा हूं समझ गए होगे आप कि अब tan x tan four x upon four x पूरे को जब एक्स टेंडिंग टू जीरो है इस पूरे पार्ट को मैं वन लिखने वाला हूं। बचा क्या, ये वाला फोर और इंटू टू बच गया एट साइन स्क्वायर एक्स। नीचे क्या है भैया, नीचे है four x square, limit x tending to zero. अभी भी बताया था मैंने कि अगर साइन स्क्वायर है तो नीचे भी एक्स स्क्वायर ही चाहिए अपन को, यानी ये वाला पार्ट तो बन गया वन और लिमिट की वैल्यू आ गई टू के बराबर। समझ गए? Well done guys, well done, बहुत बढ़िया, बढ़िया जवाब निकाला। चलो एक और क्वेश्चन आपके सामने, लेकिन मैं आपसे एक गुजारिश करूंगा कि L'Hospital rule को इस्तेमाल करके मत करना, कुछ नई बात सीखने की है इस क्वेश्चन में, उससे आंसर निकालना। Do not use L'Hospital rule. Try Twitch वाला प्रॉब्लम मैंने बेटा टेक्निकल टीम को इन्फॉर्म कर दिया है, they are looking into it. Okay, तब तक आप रिजॉइन करके एक बार दोबारा रिफ्रेश करते रहो, आता जाएगा। Do not use L'Hospital rule. Sine x equal to zero कैसे लिया, मतलब बेटा sine x equal to zero कहां लिया अपन ने? अपन ने तो ये कहा था कि limit x tending to zero, ऊपर साइन स्क्वायर एक्स बन रहा था, नीचे भी एक्स स्क्वायर बन रहा था, इसको अपन ने वन बोला है पूरा। लास्ट स्लाइड देख लो, दिखा दी लास्ट स्लाइड मैंने। कौन सा वाला फॉर्मूला बेटा? One minus cos two x, ये भैया टू साइन स्क्वायर एक्स होता है। ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूलों के बिना तो पूरी मैथमेटिक्स के किसी भी चैप्टर में काम ना चलेगा। X equal to zero, x tending to zero है ना बेटा, तो कॉस एक्स में तो लिमिट की कोई टेंशन है ही नहीं, वो तो ना जीरो बन रहा है। नहीं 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 नहीं, do not use L'Hospital and do not use series expansion. Try to solve the question using standard limits only. Okay, करो फटाफट से, देखते हैं जरा।
अपना अपना नाम भी लिखते जाओ साथ में। वीसी का जीरो आया है, नहीं बेटा गड़बड़ है, गड़बड़ है। फॉर्मूला स्लाइड कौन सा फॉर्मूला बेटा? One minus cos two x equal to two sine square x, ये तो बहुत ही बेसिक फॉर्मूला है ट्रिग्नोमेट्री का, ठीक है। करें जरा, वन नहीं गड़बड़ है, वन भी गड़बड़ है, इशिता वन गड़बड़ है। लिमिट के क्वेश्चंस में गड़बड़ करते हो तुम लोग यार। Two by three correct answer आया ऋषिकेश का, well done Rishikesh, very well done. JEE Mains 2003 का क्वेश्चन क्रैक कर लिया तुमने। अब कई सारे बच्चों का सही से आंसर आ रहा है, वशिष्ठ का भी आया, नमन का भी आया, वेल डन गाइस। हाँ बता रहा हूँ, बता रहा हूँ, बता रहा हूँ। स्टैंडर्ड यूनिट फार्मूला मैं समझा नहीं। हर्षिता का भी टू बाई थ्री, राहुल का भी टू बाई थ्री, चलो विष्णु का भी टू बाई थ्री। बहुत बढ़िया बच्चों, सवाल आसान है, ध्यान से देखना। अपन को ये पता है स्टैंडर्ड लिमिट क्या है कि limit x tending to zero, log के अंदर अगर वन प्लस एक्स होता है और डिवाइड में एक्स होता है तो लिमिट वन होती है। यहां पर तो थ्री प्लस एक्स है, हमें वन चाहिए, तो मैंने क्या किया, मैंने थ्री को कॉमन निकाल लिया। Limit x tending to zero, log के अंदर मैंने थ्री कॉमन निकाल लिया तो अंदर बच गया one plus x by three. ध्यान से देखते जाना। तो फिर मैंने यहां भी थ्री को कॉमन निकाल लिया, अंदर बच गया one minus x by three whole divided by x. ठीक है जी। अब देखो ये वाली चीज और ये वाली चीज मल्टीप्लाई हो रही है, तो क्या मैं इसको log three plus log one plus x by three लिख सकता हूं क्या? बिल्कुल लिख सकता हूं। यहां भी थ्री और ये वाला पार्ट मल्टीप्लाई हो रहा है, तो क्या इसको मैं log three plus log one minus x by three लिख सकता हूं क्या? ये स्टेप बड़ा इंपॉर्टेंट था इस सवाल के लिए, और ये ट्रिक कहीं ना कहीं काम जरूर आएगी, इसलिए इसको समझ लेना और उतार लेना अपने दिमाग में। फायदा क्या हुआ? फायदा ये हुआ कि लॉग थ्री और लॉग थ्री तो कैंसिल हो गया, बचा अपने पास लॉग, ध्यान से देखना, one plus x by three divide में है एक्स, माइनस में log one minus x by three, ध्यान से देखना, डिवाइड में है एक्स। अब स्टैंडर्ड फॉर्मेट अभी तक बनी नहीं है। क्यों नहीं बनी है? क्योंकि लॉग वन प्लस समथिंग है, तो नीचे भी मुझे समथिंग चाहिए, तो नीचे वाले को मैंने तीन से डिवाइड कर दिया और तीन से ही मल्टीप्लाई कर दिया। अब की बार लॉग वन प्लस समथिंग है, अब इसको अगर मैं लॉग स्टैंडर्ड फॉर्मेट बनाऊंगा तो ये बनेगा one plus minus of x by three बनेगा, समझे? स्टैंडर्ड फॉर्मेट देखो वन प्लस एक्स होती है, तो नीचे भी मुझे माइनस एक्स बाई थ्री करना पड़ेगा, यानी कि ऊपर मैंने माइनस थ्री से फिर से मल्टीप्लाई कर दिया। ये वाला स्टेप समझे कि ना समझे? ठीक है, ये वाला स्टेप समझने के बाद अब देखो, अब तो चीजें आसान हो चुकी हैं। अब log one plus something divided by something, ये तो वन हो गया, यानी वो तो बचा वन बाई थ्री, और log one plus something divided by same something, ये वाला पार्ट भी वन हो गया, नीचे बचा माइनस थ्री और एक माइनस बाहर पड़ा हुआ है, तो प्लस में वन बाई थ्री आ गया, वैल्यू आ गई टू बाई थ्री। कई बच्चों का सही था, वेल डन, बहुत बढ़िया। L'Hospital से हो जाएगा, L'Hospital थोड़ी देर में सीखेंगे। L'Hospital तो एनी टाइम अपन लगा सकते हैं, लेकिन कल को ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि L'Hospital से ना हो पा रहा हो तो भी हमें बहुत सारी ट्रिक्स सीखनी है, तरीके सीखने हैं। इस क्वेश्चन में सीखने का क्या था कि लॉग में जब स्टैंडर्ड फॉर्मेट नहीं बन रही है तो अपन ने थ्री को कॉमन निकाल लिया था ताकि वन प्लस समथिंग वाली फॉर्मेट बन जाए। क्लियर, बहुत बढ़िया। थ्री ही क्यों लिया, ये थ्री था ना यहाँ पे, तो ये थ्री कॉमन लूँगा तो यहाँ पे बच जाएगा वन। मुझे लॉग की स्टैंडर्ड फॉर्मेट में वन प्लस समथिंग चाहिए था, इसलिए मैंने थ्री को कॉमन लिया तो यहाँ बन गया वन और यहाँ पे बन गया समथिंग। लास्ट में मैंने उसी समथिंग से डिवाइड कर लिया। क्लियर, चलो आगे बढ़ते हैं। एक और JEE Mains 2002 का क्वेश्चन, लेकिन इस क्वेश्चन में गलती होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। देखते हैं कौन कौन बच्चा सही बताता है। L'Hospital फार्मूला कहां पे लगाना है मैं बताऊंगा ना अभी। अभी पढ़ा कहां है अपन ने, तुम फिर से वही बात कर रहे हो यार। रामायण शुरू हुई है अभी, अभी तो राम का राज्याभिषेक चल रहा है, तुम पूछ रहे हो सर वो रावण का वध कैसे होगा। अरे अभी कहानी शुरू हुई है, देखते जाओ पढ़ते जाओ, ठीक है। हर्षित का आया one, okay, anybody else? Angel का भी वन आया, एनीबडी एल्स? के एस का जीरो आया, दीपक का वन आया, ऋषि का वन आया, प्रभास का आया लिमिट not exist, MT का आया not exist, Anjali ने प्लस वन और माइनस वन दुविधा में है अंजलि कि सर पता नहीं वन आएगा या माइनस वन आएगा। शशांक, ऋषिकेश, रोहन, वशिष्ठ सबका वन आ रहा है। अरे मेरे भाइयों, मेरे भाइयों, ये इतना बड़ा तुम्हें क्वेश्चन लिख के दिया मैंने, कोई तो कारण होगा ना यार कि अंडर रूट के अंदर है चीजें, ध्यान से करना, रूट के अंदर है चीजें, ध्यान से करना, गड़बड़ हो जाएगी। Limit does not exist is the correct answer. क्यों? ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। One minus cos two x को अपन भिड़ते ही लिखते हैं टू साइन स्क्वायर एक्स, वहां तक तो ठीक है, लेकिन जब अंडर रूट लगता है, जब अंडर रूट लगता है तो हम इसको रूट टू साइन एक्स लिख देते हैं, which is very much wrong my dear friends, this is wrong. कभी भी अंडर रूट एक्स स्क्वायर लिखे तो उसको हमेशा मॉड एक्स लिखना, भाई भाइयों मॉड एक्स लिखना, यानी कि रूट टू साइन एक्स नहीं बनेगा, ये root two modulus of sine x बनेगा। समझ गए?
तो अब अपने पास बचा है limit x tending to zero, ऊपर वाला बना root two mod sine x और नीचे वाला है रूट टू के साथ x. Root two root two तो कैंसिल हो गया, लेकिन हमें R H S, R H L और एल एच एल अलग अलग निकालनी पड़ेगी। सोचो क्यों? क्योंकि मॉडुलस आ गया है क्वेश्चन में। अब जब x zero से बड़ा है तो मॉडुलस सीधा खुल जाएगा और साइन एक्स अपॉन एक्स की वैल्यू वन आ जाएगी। लेकिन जब मैं लेफ्ट हैंड लिमिट निकालूंगा, यानी कि जब x zero से छोटा होगा, तो मॉड हटा के मुझे माइनस लगाना पड़ेगा। अब की बार लिमिट की वैल्यू माइनस वन आएगी। समझे कि ना समझे? वन नहीं आ रहा है, देखो समझाया मैंने, समझे कि ना समझे? यानी correct answer is limit does not exist. Option में दिया होगा ऐसा, या हो सकता है नन ऑफ these भी दे रखा हो, तो डज नॉट एग्जिस्ट अगर नहीं लिखा तो आपको none of these clear tick करना पड़ेगा। बोलो समझे कि ना समझे? इशिता समझ गए? वेल डन, वेल डन। इसीलिए मैंने कहा था रूट के अंदर आ जाए तो कॉशन, ध्यान से, गलती होने के चांसेस हैं। इतना बड़ा बड़ा रूट लिखाया, उसके अंदर दिखाया, ध्यान से करना मेरे भाइयों। और तुमने जल्दीबाजी करी, जो तुम्हारी आदत है, उस जल्दीबाजी के चक्कर में तुम्हारा ये सिंपल सा क्वेश्चन हो गया गड़बड़। ऐसी गलती दोबारा मत करना, पक्का नहीं करोगे दोबारा ऐसी गलती? चलो मैं ऐसा क्वेश्चन दोबारा दूंगा और देखूंगा दोबारा गलती करते हो नहीं करते हो। अब बात करते हैं, बड़ा ही इंटरेस्टिंग और बड़ा ही छोटा सा टॉपिक है, limit, solving limits using substitution. कब करना है सब्स्टिट्यूशन? जब लिमिट में x टेंडिंग टू ए हो, जब लिमिट में x टेंडिंग टू ए हो तो पुट कर देना, जहां जहां x आ रहा है वहां वहां a plus H put कर देना। तो समझो क्या होगा, x जब a को टेंड कर रहा होगा तो h जीरो, h फिर जीरो को टेंड कर रहा होगा। ऐसा क्यों करते हैं अपन? क्योंकि हमें x टेंडिंग टू जीरो या x टेंडिंग टू इनफाइनाइट वाली limits अच्छी लगती हैं। स्टैंडर्ड लिमिट जितनी भी है वो x टेंडिंग टू जीरो पे है। x टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे बहुत सारे तरीके सीखे अपन ने, ट्रिक सीखी है। इसलिए कभी अगर x tending to a type की लिमिट आए तो x equal to a plus h डालने से फायदा होगा। एक और काम की बात बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। कभी अगर तुम लिमिट के क्वेश्चन में फंस जाओ और तुम्हें पहला स्टेप ही नहीं मिल रहा है कि मैं क्या करूं, क्या कहा मैंने, पहला स्टेप ही नहीं मिल रहा है कि क्या करूं, तो दिमाग में एक बत्ती जगाना, लॉ ऑफ लव, कि हमें प्रेम किससे है, हमें x टेंडिंग टू जीरो से प्रेम है। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, कहीं x tending to a type की लिमिट ना हो, जैसे कि ये वाला क्वेश्चन फिर से कुछ कुछ सिमिलर देखते हैं। माइनस क्यों लिया था बाहर, देखो ना, लिमिट जब अपन ने लेफ्ट हैंड लिमिट निकाली थी तो x tending to zero minus था, ऊपर था modulus of sine x divided by x. x जब जीरो से छोटा होगा तो साइन एक्स की वैल्यू नेगेटिव आएगी। साइन एक्स की वैल्यू अगर नेगेटिव आएगी तो साइन एक्स का जो मॉड है वो हटाकर हमें एक माइनस साइन लगाना पड़ेगा। बेसिक डेफिनेशन है मॉड्यूलस की, समझ गए? चलो अब ये वाला क्वेश्चन करो जरा, देखते हैं दोबारा वैसी गलती करते हो क्या या ध्यान से करते हो।
Not exist. ध्यान से कर लेना, देख लेना, पता नहीं अब की बार एग्जिस्ट कर रही हो। ये एमटी ने निकाल दिया वन, हबीब ने सही बताया डज नॉट एग्जिस्ट। एमटी मेरे भाई, अभी यही तो बात बता रहा था मैं यार, वही गलती तुमने दोबारा कर दी यार, इसका मतलब तुम बातों को ध्यान से नहीं सुन रहे हो। श्रेया ने सही बताया डज नॉट एग्जिस्ट, ऐसे ने भी सही बताया डज नॉट एग्जिस्ट। चलो देखना ध्यान से, अब की बार ये क्वेश्चन को देख के बड़ा अजीब सा लग रहा है। अजीब सा क्यों लग रहा है? क्योंकि कॉस के अंदर, क्योंकि कॉस के अंदर फिर टू है, फिर एक्स माइनस टू है और वन माइनस है, तो इसको देखकर हमें one minus cos two theta वाला फॉर्मूला थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। इसलिए अपन क्या करते हैं, अपन पुट कर देते हैं एक्स को टू प्लस एच के बराबर, क्योंकि अब की बार limit x tending to two है, बढ़िया नहीं लगती हमें, टेंडिंग टू जीरो वाली अच्छी लगती है। तो लिमिट मेरी कन्वर्ट हो गई limit h tending to zero under root one minus cos of twice of x minus two यानी कि एच, पूरे के डिवाइड में एक्स माइनस टू यानी कि एच। सेम क्वेश्चन आ गया, ये सेम क्वेश्चन जेईई मेंस में कई बार सेम क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। ये बताओ पिछले वाले के जैसा एग्जैक्टली जैसा क्वेश्चन कन्वर्ट हो गया कि नहीं हुआ? किससे कन्वर्ट हुआ? लॉ ऑफ लव से। हमने कहा कि जब एक्स टेंडिंग टू टू है तो हमें अच्छा नहीं लगता है, हमें तो एच टेंडिंग टू जीरो अच्छा लगता है, तो अपन ने एक्स को टू प्लस एच डाला, सेम कन्वर्ट हो गया, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। समझे कि ना समझे मेरे भाइयों? सेम क्वेश्चन था ये, जेईई मेंस 2011 में आया है और ये वाला 2002 में आया है। तो जेईई मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने से बड़ा फायदा होता है, क्वेश्चन कई बार रिपीट हो जाते हैं, अलग रूप में रिपीट हो जाते हैं, ये इसका रूप थोड़ा अलग था। एक और क्वेश्चन, अब की बार फिर से एक्स टेंडिंग टू जीरो नहीं, x tending to pi by two है। इस क्वेश्चन को अगर कर डाला तो समझो जेई फोर डाला। Why does not exist, same question था ना बेटा, ये वाला सेम क्वेश्चन बन गया ना पिछले वाले जैसा, तो ये अंडर रूट बनेगा, मॉड लगेगा, मॉड लगेगा तो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट आ जाएगी, एक बार प्लस वन आएगा, एक बार माइनस वन आएगा, ठीक। <clears throat> इस क्वेश्चन का जवाब देखता हूं कौन कौन सही देता है, और पहली बार में सही देता है। हिंट मैं दे चुका हूं आपको, x tending to pi by two हमें अच्छा नहीं लगता है। देखें जरा, जल्दीबाजी मत करना मेरे भाइयों, जल्दीबाजी मत करना, गड़बड़ हो जाएगी। लिमिट के सवाल आसान होते हैं, लेकिन कुछ स्टूपिड हरकत कर दो या थोड़ी सी जल्दीबाजी कर दो तो कहीं एक आध मल्टीप्लाई बाई टू मिस हो जाता है या प्लस माइनस मिस हो जाता है। वशिष्ठ ने पहली बार में सही जवाब दिया, well done well done well done Vashisht, well done well done, बहुत बढ़िया।
Round of applause for you. Habib ने भी सही आंसर दिया, वेल डन हबीब, रियली मुझे बड़ा अच्छा लगा कि पाई बाई टू प्लस है, नहीं नहीं नहीं, ओनली पाई बाई टू है, limit x tending to pi by two है, प्लस नहीं लगाया हुआ बेटा। हर्षिता ने, श्रेया ने, विजी ने, के ने, सबने निकाल लिया one by thirty two. Well done guys, well done, really well done. तुमने 2003 का JEE Mains 4 डाला है। चलो सॉल्व करते हैं फटाफट से। ये जो one minus tan x by two upon one plus tan x by two है, इसको तो यार ये तो जाना पहचाना है, पहचान पा रहे हो क्या? ये tan of pi by four minus x by two है, pi by four, pi by four minus x by two है। लिख लेते हैं इसको, तो limit x tending to pi by two, एक तो है मेरे पास tan of pi by four minus x by two, दूसरा है वन माइनस साइन एक्स, नीचे मेरे पास बचा हुआ है पाई माइनस टू एक्स का होल क्यूब, और मैं जहां जहां एक्स आ रहा है वहां वहां मैं pi by two plus h डालने वाला हूं। देखते हैं क्या बनेगा। तो लिमिट तो कन्वर्ट हो जाएगी limit h tending to zero में, टेन के अंदर क्या आ रहा है pi by four minus half को मैंने बाहर छोड़ दिया और सिर्फ इस x की जगह डाल दिया मैंने pi by two plus h, ठीक है जी। फिर आ रहा है मेरे पास one minus sine of x की जगह डाल दिया मैंने pi by two plus h, ठीक है जी। डिवाइड में pi minus twice of x की जगह डाल दिया मैंने pi by two plus h, और पूरे के ऊपर लगा हुआ है होल क्यूब। सिंप्लीफाई करने पर आपको दिख रहा होगा कि limit x tending to zero होने के बाद pi by four pi by four cancel होगा और टेन के अंदर क्या बचेगा, टेन के अंदर बच रहा है माइनस का h by two. Standard limit बनने जा रही है क्योंकि एच टेंडिंग टू जीरो है अब की बार। चलो मैं इसको ठीक कर देता हूं, this is h tending to zero, h tending to zero. तो टेन के अंदर बच गया माइनस एच बाई टू और sine pi by two plus theta cos theta, यानी कि वन माइनस कॉस के साथ एच आ गया, डिवाइडेड बाई पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, नीचे माइनस टू एच का होल क्यूब यानी कि माइनस एट एच क्यूब आ जाएगा। अलग अलग करने जा रहा हूं मैं, limit h tending to zero, minus minus cancel हो गया, ऊपर है मेरे पास टेन एच बाई टू, ध्यान से देखना अब वन माइनस कॉस एच को लिख लिया मैंने two sine square h by two, ध्यान से देखते जाना मेरे भाइयों, बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप है ये। अब जो नीचे मेरे पास जो एट एच क्यूब पड़ा हुआ है उसको मैं स्प्लिट करने जा रहा हूं, कैसे, टेन एच बाई टू को दे रहा हूं मैं एच बाई टू, ठीक है, और sine square h by two को दे रहा हूं मैं एच बाई टू का होल स्क्वायर, क्योंकि साइन के अंदर जो चीज है एज it is वो चाहिए और साइन के ऊपर पावर दो है तो नीचे भी पावर दो चाहिए। अब मैंने ये फोर और ये टू, एट का फालतू मल्टीप्लाई कर दिया है, तो मुझे एक ऊपर एट का मल्टीप्लाई और करना पड़ेगा।
और माइनस एट ऑलरेडी पड़ा हुआ था। समझे कि ना समझे? अब देखो ध्यान से, अब देखो ध्यान से, tan h by two divide by h by two, ये पूरा पार्ट तो हो गया one, sine square h by two divide by h by two का होल स्क्वायर, ये वाला पार्ट भी हो गया वन, माइनस अपन ने पहले कैंसिल कर दिया था तो ये एट ही बचेगा, ये वाला माइनस और ये वाला माइनस अपन ने पहले कैंसिल कर दिया था, ये टू से एट कैंसिल हुआ तो बचा फोर, आंसर आया one by thirty two. Twitch का अभी मैंने बोल दिया बेटा, they are looking into it. Rohan का भी वन बाई थर्टी टू आया, well done guys. JEE Mains two thousand three का थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्योंकि extending to pi by two था, एक्सटेंडिंग टू जीरो नहीं था। समझ में नहीं आया? दोबारा समझाऊं पूरा? पूरा दोबारा समझाऊं या कोई पर्टिकुलर स्टेप समझ में नहीं आया बेटा? जल्दी से बताओ, पूरा दोबारा समझाऊं या कोई पर्टिकुलर स्टेप समझ में नहीं आया? एक बार रिपीट कर दूं? चलो देखो जरा फटाफट से, यहां तक तो क्लियर हो गया होगा ना, ये यहां तक तो क्लियर होगा, इसके बाद ही दिक्कत आती है जो आती है उसको समझने में, तो दोबारा ध्यान से देखना, एक बार और समझा रहा हूं मैं। <clears throat> मैं ये कह रहा हूं कि ये यहां तक बन गया है और ये माइनस ये माइनस कैंसिल हो चुका है, बचा है अपने पास टेन के अंदर एच बाई टू बचा है और वन माइनस कॉस एच को लिख दिया अपन ने two sine square h by two, नीचे अपने पास एट एच क्यूब है, ठीक। अब ये जो एच क्यूब है इसको मैं स्प्लिट कर रहा हूं, ध्यान से देखना कैसे, इस एच क्यूब को मैं स्प्लिट कर रहा हूं एच में और एच स्क्वायर में, यहां तक ठीक। अब मुझे ऊपर एच बाई टू है तो नीचे एच बाई टू चाहिए, तो मैंने एच बाई टू लिख दिया और एक टू का मल्टीप्लाई कर दिया ताकि वो एच ही बना रहे। ऊपर साइन के अंदर एच बाई टू है और उसका स्क्वायर लगा हुआ है, तो मुझे नीचे एच बाई टू का स्क्वायर चाहिए, तो मैंने फोर से डिवाइड और फोर से मल्टीप्लाई कर दिया ताकि वो एच बाई टू का होल स्क्वायर बन जाए। अब इतने इतने पार्ट को, इतने इतने पार्ट को मैं बोलने जा रहा हूं कि ये पार्ट तो वन के बराबर है और sine square h by two और एच स्क्वायर बाई फोर ये वाला पार्ट भी वन के बराबर है। टू से टू कैंसिल हुआ, नीचे one by eight into four यानी वन बाई थर्टी टू। ठीक है जी, बढ़ते हैं आगे। अब अपन बात करते हैं very very important part, JEE Mains में अक्सर आता है ये वन की पावर इंफिनिटी टाइप की लिमिट को कैसे सॉल्व करना है। ध्यान से देखना, इस टाइप की जब लिमिट दिखे, नीचे भी x का फंक्शन है, ऊपर भी x का फंक्शन है, and x tending to a होने पर एफ एक्स वन को टेंड कर रहा है और जी एक्स इन्फिनिटी को टेंड कर रहा है, यानी कि ये वन की पावर इंफिनिटी की फॉर्मेट बन रही है। यहां तक समझे कि नहीं समझे कि limit x tending to a नीचे भी कुछ x का फंक्शन लिखा हुआ है, ऊपर भी कुछ x का फंक्शन लिखा हुआ है। नीचे वाला वन को टेंड कर रहा है, ऊपर वाला इन्फिनिटी को टेंड कर रहा है, तो ये वन की पावर इन्फिनिटी की फॉर्मेट है। सॉल्व कैसे करना है, सॉल्व कैसे करना है? ये जो एफ एक्स की पावर जी एक्स है ना, एफ एक्स की पावर जी एक्स, इसको मैं लिखूंगा e की power g x into L N of f x. Log की प्रॉपर्टी होती है ये। तो इस एफ एक्स की पावर जी एक्स को लिख लिया अपन ने ई की पावर में g x into L N of f x. अब ये जो ई की पावर में, ई की पावर में जी एक्स और जो एल एन के अंदर एफ एक्स है उसको मैंने one plus f x minus one लिख दिया, एक जोड़ दिया एक घटा दिया। अब देखो क्योंकि एफ एक्स वन को टेंड कर रहा था तो ये एफ एक्स माइनस वन ये इतना पार्ट जीरो को टेंड कर रहा होगा, तो मैंने इसी पार्ट से डिवाइड कर दिया एफ एक्स माइनस वन से और इसी पार्ट से मल्टीप्लाई भी कर दिया एफ एक्स माइनस वन से, और इस एल एन वाले पूरे पार्ट को बोल दिया मैंने, एल एन वाले पूरे पार्ट को बोल दिया मैंने, बताओ क्या क्या बोल दूं, वन के बराबर। क्यों? क्योंकि ये L N of one plus something divided by something की फॉर्मेट बन चुकी है और जो समथिंग था वो जीरो को टेंड कर रहा है, यानी इस पूरे पार्ट को बोल दिया मैंने वन। तो पूरे पार्ट को वन बोलने पर बचा क्या? बचा फिर e की power g x into f x minus one. Very very important thing for JEE Mains, very very important for for JEE Mains. समझ गए कि जब वन की पावर इंफिनिटी हो तो डायरेक्टली आप ई की पावर में ले जाना, जो पावर वाला फंक्शन है उसको सीधा लिख देना और एफ एक्स माइनस वन कर देना। क्लियर? ट्विच वाला पार्ट प्रॉब्लम अभी देख रहे हैं बेटा, I have inform the team, अभी ठीक हो जाएगा थोड़ी देर में, ठीक है। चलो फिर अपन बात करते हैं एफ एक्स की पावर जी एक्स, जब ये वन की पावर इंफिनिटी टाइप का नहीं बन रहा हो तो ये जीरो की पावर जीरो टाइप का या दूसरी जो इनडिटर्मिनेट फॉर्म होती है उस टाइप का बन रहा होगा। एनीवे जब भी एफ एक्स की पावर जी एक्स टाइप का बने और वो वन की पावर इंफिनिटी टाइप वाला ना हो तो आप डायरेक्टली उसको ई की power g x into L N of f x में कन्वर्ट कर देना, कुछ न कुछ जाने पहचानी फॉर्मेट जरूर बन जाएगी। लिमिट क्यों पुट करेंगे, लिमिट क्या पुट करेंगे, लिमिट ही एक्स टेंडिंग टू ए थी ना यार, लिमिट तो एक्स टेंडिंग टू ए चल रही थी सब जगह पर, और अपन ने कहा था कि एक्स टेंडिंग टू ए होने पर जो एफ एक्स है वो वन को टेंड कर रहा है, तो एफ एक्स के साथ मैंने माइनस वन किया था, उसकी वजह से ये जीरो बन गया था, तो वन प्लस समथिंग जो समथिंग है वो जीरो को टेंड कर रहा है, divide by same thing multiplied by same thing. One by zero नहीं है, कहां पे वन बाई जीरो? हाँ बेटा बताओ जरा पीसी यूजर्स के लिए क्या सोल्यूशन मिला तुम्हें एसके?
नहीं नहीं, वन बाई जीरो फॉर्म के लिए वन बाई जीरो फॉर्म तो कोई इनडिटर्मिनेट फॉर्म है ही नहीं बेटा, जीरो बाई जीरो फॉर्म होती है इनडिटर्मिनेट। मैं बात कर रहा हूं वन की पावर इंफिनिटी टाइप की। एस के तुम्हें क्या सोल्यूशन मिला बताओ जरा पीसी यूजर्स के लिए। S K we are waiting for a reply. क्या सोल्यूशन मिला है तुम्हें ट्विच वाला? हाँ ट्विच पे देख सकते हो, जो अपन लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे हैं वो ट्विच पे भी चल रही है राइट नाउ, पर वहां से आप उसको मैसेज नहीं कर पाओगे, चैट नहीं कर पाओगे। रुक रुक के चल रहा है। अगर सभी का रुक रुक के चल रहा होता तो I think मेरे एंड पे प्रॉब्लम होती, पर कुछ बच्चों का, मतलब बहुत सारे बच्चों का तो ठीक चल रहा है। I think आप लोगों के एंड पे प्रॉब्लम है। कुकीज़ या तो क्लियर करके देख लो या ऐप को एक बार री इंस्टॉल करके देख लो। ऐप में चल रहा है ना, कुछ बच्चों ने बताया ना ऐप में चल रहा है सर। देखो एसके ने एक सोल्यूशन लिखा है, right click on banner and then click inspect and simply press backspace on the keyboard. चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो अपन ने बात करी कि एफ एक्स की पावर जी एक्स टाइप की चीजों को किस तरह से हैंडल करना है, उनको ई की पावर में कन्वर्ट कर लेना है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपके सामने है, बिना पेन चलाए, बिना पेन चलाए आंसर आएगा खटाक से। जो मैंने सिखाया है उसको लगाना बस। जो ट्रिक मैंने सिखाई है, कौन सी वाली ट्रिक, कि अगर वन की पावर इंफिनिटी हो तो उसको ई की power g x into f x minus one कर देना, सीधा सीधा खटाक से आंसर आ जाएगा। यानी कि आपको इस क्वेश्चन के लिए, पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन के लिए पेन नहीं चलाना है। देखते हैं क्या आंसर आता है। निकाल लिया, के ई ने निकाल लिया, ई की पावर टेन आंसर आ रहा है सर, बहुत बढ़िया के ई। बाकियों का भी निकलेगा। ई की power ten, two by five नहीं आएगा यार, A B two by five नहीं आएगा, नहीं नहीं नहीं, ये सारा कुछ ई की पावर में जा चुका है। अंजलि का ई की पावर टेन आया, एम आर का ई की पावर टेन आया, बहुत सारे बच्चों का ई की पावर टेन आया, वेल डन। देखो क्या करना है, एक्स टेंडिंग टू जीरो पे नीचे तो वन प्लस जीरो बन रहा है, ऊपर फाइव अपॉन जीरो बन रहा है, यानी कि ये वन की पावर इंफिनिटी की फॉर्मेट बन रही है। तो ऐसे में क्या करना है, ई की पावर में जो पावर है उसको तो एज it is लिख लो, और जो बेस था उसमें से माइनस वन कर दो, तो बन गया ई की power five upon x into two x, x से एक्स कैंसिल हुआ, सीधा सीधा आंसर आ रहा है ई की पावर टेन, बिना कुछ करे, बिना पेन चलाए भी आंसर आ सकता था। आकांक्षा, गोविंद, सृष्टि, प्रभास, नमन, सबका आ गया, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन दूं, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग, ये तो सिंपल था, बिना पेन चलाए हो गया, अब क्यू आर पेन चलाना पड़ेगा।
JEE Mains का सवाल है, है बड़ा इंटरेस्टिंग और वही वाला फंडा है, वही वाला फंडा है, लेकिन पहचानना है आपको। जो बातें मैंने बता रखी हैं कि एक्स टेंडिंग टू जब इन्फिनिटी हो, ऊपर पॉलिनोमियल हो, नीचे पॉलिनोमियल हो, तो क्या समझना है। Good evening PR, Govind, Suhani, Akanksha, सबका ई की पावर टेन आया था। वेल डन गाइस, बिना पेन चलाए निकाला ना, बिना पेन चलाए। के ने आंसर निकाल दिया है सर, ई की पावर फोर आ रहा है। Let's see बाकी लोगों का क्या आता है, मैं अभी बताऊंगा नहीं कि सही है गड़बड़ है। सुहानी का भी ई की पावर टेन आया था पिछले क्वेश्चन का, that was correct. Rishikesh का ई की पावर फोर आ रहा है, टेन अविक का ई की पावर फोर आया, टेन गड़बड़ लग रहा है, ई की पावर टेन गड़बड़ लग रहा है। प्रभास का ठीक लग रहा है ई की पावर फोर, बहुत ही बढ़िया। मैं बता दूंगा क्लास के लास्ट में बता दूंगा बेटा नोट्स कहाँ से मिलेंगे, डीपीपी कहाँ मिलेगी, लास्ट में बता दूंगा। ई की पावर फोर, बहुत बढ़िया। वीडियो रुका हुआ है, रिफ्रेश करो बेटा। नियति का दस आ रहा है, दस नहीं आएगा बेटा। E four, I can't hear you, refresh करो पेज को, रिफ्रेश करो। ई की पावर टेन, ई की पावर फोर, ई की पावर टेन। I think कुछ बच्चे अभी तक शायद पिछले वाले क्वेश्चन पे या उनकी चैट शायद बाद में आ रही है अपने सामने। करेक्ट आंसर is ई की पावर फोर। बहुत सारे बच्चों का आया, well done sir, well done, well done, well done. ध्यान से सुनना बात को, ध्यान से सुनना। एक्स जब इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है तो पहले हमें ये जज करना पड़ेगा कि ये पूरी चीज किसको अप्रोच कर रही है। बता दो किसको अप्रोच कर रही है, वन को अप्रोच कर रही है। क्यों? क्योंकि ऊपर से मैं जब एक्स स्क्वायर कॉमन निकाल लूंगा तो one plus five upon x plus three upon x square आएगा, और नीचे से भी जब मैं एक्स स्क्वायर कॉमन निकालूंगा तो one plus one by x plus three upon x square आएगा, और x square x square cancel होने पर ये पूरी चीज वन को टेंड कर रही है, यानी कि ये वन की पावर इन्फिनिटी की फॉर्मेट बन रही है। वन की पावर इन्फिनिटी की फॉर्मेट को सॉल्व करने का डायरेक्ट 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 कुछ नहीं करना है, तरीका बताया मैंने। ई की पावर में ले जाना, जो पावर थी उसको बाहर लिख देना, और जो जुगाड़ बेस में था x square plus five x plus three divided by x square plus x plus three, इसमें से एक घटा देना। तो क्या बन रहा है ये, ई की पावर एक्स तो मल्टीप्लाई में है, बचा क्या, x square plus five x mine plus three, minus में आया एक्स स्क्वायर, माइनस में आया एक्स, माइनस में आया three, whole divided by x square plus x plus three. देखिए जरा सिंप्लीफाई होके क्या बन रहा है, ये बना ई की पावर में एक्स तो पड़ा हुआ है, x square x square cancel, five x minus x four x, three से थ्री भी cancel, divided by x square plus x plus three. E की पावर में ऊपर तो फोर एक्स स्क्वायर है, नीचे एक्स स्क्वायर कॉमन निकाल लो तो one plus one by x plus three by x square. Simple वही वाला फंडा जो ट्रिक सीखी थी अपन ने कि एक्स टेंडिंग टू जब इन्फिनिटी है तो क्या करना है, हाईएस्ट पावर कॉमन निकालनी है, जहां जहां नीचे एक्स आ गया वो सारी चीजें बन जाएगी जीरो।
E raise to power ten नियति का करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी वन आ रहा है, यही समझना था इस क्वेश्चन में कि नीचे वाला वन को टेंड कर रहा है और ऊपर वाला इन्फिनिटी को टेंड कर रहा है, यानी डायरेक्टली पावर को बाहर लिखो और एफ एक्स माइनस वन कर दो। व्हेन इट्स नॉट वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्मूला, जब एफ एक्स की पावर जी एक्स दिखे और ये वन की पावर इन्फिनिटी ना बन रहा हो तो उसको ई की पावर में g x into L N of f x लिख देना, ठीक है। कॉमन कब लगा था? समझा नहीं बेटा, एम आर में समझा नहीं तुम्हारा जवाब, मैं समझा नहीं बेटा फिलहाल। नहीं बेटा, माई डाउट सेक्शन में अभी जो अपन पढ़ रहे हैं उसी से रिलेटेड पढ़ना है, ठीक है। चलिए भैया आगे बढ़ते हैं। एक और क्वेश्चन वैसा ही देखो, स्टार्टिंग में जो सत्रह और उन्नीसवां क्वेश्चन कराए थे, बताया था ना, इस तरह के क्वेश्चन बड़े कॉमन हैं जेईई मेंस में, वैसा ही क्वेश्चन आ गया फिर से देखो। समथिंग ए और बी की वैल्यू निकालने वाला, एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे क्लियरली आंख मीच के भी दिख रहा है कि वन की पावर इन्फिनिटी की फॉर्मेट है, तो बड़ा आसानी से ए और बी की वैल्यू निकाली जा सकती है। व्हेन वी टेक कॉमन, जब limit x tending to infinity हो, ऊपर एक एक्स का पॉलिनोमियल हो, नीचे भी एक्स का पॉलिनोमियल हो, ऐसे में एक्स की हाईएस्ट पावर को कॉमन निकाल देना, ये ट्रिक है। A to B यानी a equal to one, b equal to r. Okay बेटा, क्लियर है, बहुत बढ़िया। अगर आप हाथों हाथ डाउट पूछ लोगे तो मैं टाइम मिलते हाथों हाथ बता भी दूंगा। हाँ, आपको उस टाइम देखना है, बोर्ड के ऊपर, इसके स्क्रीन के ऊपर देखना है कि क्या समझा रहा हूं मैं। A equal to one, B equal to any real number, Anjali का आंसर बहुत ही बढ़िया, करेक्ट आंसर। सिंपल है ना, देखो वन की पावर इन्फिनिटी है तो अपन बना लेते हैं इसको, इसको बना लेते हैं अपन ई की पावर में टू एक्स को लिया बाहर और one plus a by x plus b by x square में से वन माइनस कर दिया। जेईई मेंस में इस तरह के तीन चार बार क्वेश्चन आ चुके हैं। कौन से तरह के? वन की पावर इन्फिनिटी वाले। वन से वन कैंसिल हुआ, बचा क्या? ई की पावर में बचा टू के साथ एक्स को अंदर मल्टीप्लाई करूं तो बन रहा है a plus b by x, ये बच रहा है। और क्वेश्चन में क्या रखा है कि ये ई स्क्वायर के बराबर है जब लिमिट हो एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी, तो एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे तो भैया ये वाला पार्ट तो जीरो हो रहा है, ये वाला पार्ट तो जीरो हो रहा है। अपने हिसाब से लिमिट आ रही है ई की पावर टू ए, क्वेश्चन के हिसाब से लिमिट है ई स्क्वायर। क्लियरली दिख रहा है कि ए को तो वन होना पड़ेगा और बी कुछ भी हो जाए कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, क्योंकि ये वाला पार्ट तो जीरो बनने ही वाला है, इसका लिमिट में कोई रोल ही नहीं है। तो ए को वन लेना पड़ेगा, लेकिन बी को कुछ भी ले सकते हैं। समझ गए भैया?
हाँ Ranveer, a equal to one is correct answer और b can be any real number. Got it sir, well done, बहुत बढ़िया। एक और क्वेश्चन लेके आया हूं आपके सामने इसी तरह का, वन की पावर इंफिनिटी टाइप वाली फॉर्मेट का ही। देखते हैं जरा इसका आंसर सही निकाल पाते हो क्या पहली बार में। पहली बार में, पहली बार में सही निकालना है, पहली बार में सही निकालना है। इंतजार, ई की पावर माइनस एट, जब तक जवाब नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। क्वेश्चन के साथ दोस्ती, आंसर निकालना है जरूरी। ई की पावर माइनस एट हर्षित का, प्रभास का, ई की पावर माइनस एट जियो का, अंजलि का ई की पावर एट आ रहा है, विधान का माइनस सिक्सटीन आ रहा है। एक बार फिर से सर फास्ट फास्ट, कौन सा वाला फास्ट फास्ट बेटा? संदीप का सही आया, हर्षित का सही आया। ई की पावर सिक्स गड़बड़ है, ई की पावर माइनस एट सही है, ई की power minus eight is the correct answer. Google से छाप रहे हैं सर, तो के तुम अपना तुम, तुम, तुम तो सॉल्व कर लो यार, वो लोग छाप रहे हैं तो छापने दो उन्हें, तुम तो अपना सॉल्व करो ना यार। अगर तुम्हारे जो प्रतिद्वंदी हैं वो अगर गूगल से आंसर निकाल के छाप रहे हैं तो तुम्हें खुश होना चाहिए कि तुम्हारा कंपटीशन खत्म हो रहा है, पेपर में थोड़ी गूगल साथ में होगा। हाँ, क्रोम के वाया ज्वाइन किया तो I think ठीक चलना चाहिए। चलो सॉल्व करते हैं फिर से। दिख रहा है हमें कि एक्सटेंडिंग टू इन्फिनिटी पे एक्स स्क्वायर का और नीचे भी एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट सेम है, यानी कि ये नीचे वाला पूरा पार्ट तो वन को टेंड करेगा और ऊपर वाला पूरा पार्ट इन्फिनिटी को टेंड कर रहा है, यानी कि वन की पावर इन्फिनिटी वाली फॉर्मेट ही बन रही है। तो अपन ले जाते हैं इसको ई की पावर में, ई की पावर में ले गए four x square plus two और two x square minus one divided by two x square plus three, इसमें लगा दिया अपन ने माइनस वन। क्या बन रहा है ये? ई की power four x square plus two तो पड़ा हुआ है, उसको सिंप्लीफाई किया तो बना two x square minus one minus two x square minus three. हाँ, बहुत सारे बच्चों ने गलती करी है, कौन सी वाली? माइनस वाली गलती करी है। क्या बन रहा है ये? ई की पावर में x square x square cancel हुआ तो माइनस फोर के साथ four x square plus two और divided by two x square plus three बन रहा है। डायरेक्टली बोल दूं क्या? डायरेक्टली बोल दूं? इस पूरे पार्ट को देखकर पता चल रहा है कि ये पूरा पार्ट टू को टेंड करेगा। एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ऊपर, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट नीचे, वही तो लिमिट की वैल्यू आती है दो, तो ई की पावर बच गई minus eight. This is our final answer. Simple था ना? Done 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 done. पहले वाला सम एक और बार, पहले वाला ये देख लो बेटा, सिंपल था ये, वन और वन कैंसिल होने की वजह से e की पावर में सिर्फ two a plus b by x square बच रहा था, ये वाला पार्ट तो जीरो हो रहा था, तो बचा सिर्फ e की पावर टू ए। उसको अपन ने e square, e square given था, गिवन वाले ई स्क्वायर की इक्वल किया तो e की वैल्यू वन आ गई। ठीक है, चलें भैया आगे। कॉन्फिडेंस आ रहा ना लिमिट में, लिमिट में कॉन्फिडेंस आ रहा ना? लास्ट स्टेप दोबारा बता दिया ना बेटा, लास्ट पार्ट एक बार दोबारा बता दूं पूरा सॉल्व करके। कौन से क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर नाइन का या क्वेश्चन नंबर एट का, जल्दी से बताओ। एम आर, क्वेश्चन नंबर नाइन का या एट का? जल्दी करो, नेट खत्म हो रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। लिमिट के क्वेश्चन में कॉन्फिडेंस आ रहा होगा आपको कि JEE Mains वाले क्वेश्चन आए तो भी आप सही आंसर निकाल रहे हो, नए क्वेश्चन दे रहा हूं तो भी आप सही आंसर निकाल रहे हो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, कीप it up. अब थोड़ा सा आपकी बारे में आपको टिपिकल क्वेश्चन दे रहा हूं, अवार्ड विनिंग सवाल है। बीस सेकंड में अगर किसी का आंसर आ गया, बीस सेकंड में अगर किसी का आंसर आ गया तो ये इनाम आपका। देखते हैं जरा। नाइन का लास्ट स्टेप दोबारा पूछ रहे हो क्या? P S V P J I, question number nine दोबारा बताऊं? चलो देख लो, नाइन दोबारा देख लो। ये वन की पावर इन्फिनिटी की फॉर्मेट थी, अपन ने वही वाला फंडा लगाया, पावर को बाहर निकाला और एफ एक्स माइनस वन लगाया, एफ एक्स माइनस वन लगाया। अच्छा लास्ट वाला स्टेप, चलो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, लास्ट, लास्ट वाला स्टेप दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ, देख लेना जरा। ये अब बना था अपना ई की पावर माइनस फोर था, एक्स स्क्वायर कॉमन निकालना है, बचा four plus two by x square. कहा था ना हाईएस्ट पावर एक्स की कॉमन निकाल लो, नीचे से भी एक्स स्क्वायर कॉमन निकाला तो बचा two plus three by x square. X square से एक्स स्क्वायर कैंसिल हुआ। अब मैं ये कह रहा हूं कि एक्स जब इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है तो ये वाला पार्ट जीरो बन रहा है और ये वाला पार्ट भी जीरो बन रहा है। बच क्या क्या रहा है? बच रहा है एक तो माइनस फोर बच रहा है और ऊपर एक फोर बच रहा है, नीचे एक टू बच रहा है, यानी कि ई की पावर माइनस एट। अब क्लियर है? चलो क्वेश्चन नंबर टेन, किसी का आंसर आया क्या? बीस सेकंड में तो नहीं आया, लेकिन हाँ विधान का, एमटी का, नवदीप का, श्रेया का सही आंसर तो आ गया है। Well done, well done, well done. Aniket का सही आया है, अविक का थोड़ा गड़बड़ है, लक्ष्य का भी सही आया है, श्रेया का भी सही आया है, वन गड़बड़ है जीपी, वन गड़बड़ है, ई स्क्वायर गड़बड़ है। Correct answer is E, E है करेक्ट आंसर। करूं सॉल्व ये थोड़ा और टाइम दूं। अवार्ड विनिंग सवाल था, बड़ा अच्छा सवाल था, क्योंकि देख के एकदम से लगता है यार ये हो क्या रहा है। हबीब का भी ये आया है, बहुत बढ़िया, अच्छा जवाब दे रहे हो यार आज तो। अब मुझे पूरा भरोसा हो चुका है, आदित्य का भी सही आया, मुझे पूरा भरोसा हो चुका है कि अगर लिमिट का क्वेश्चन मेंस में आया तो तुम फोड़ लोगे, पक्का फोड़ लोगे। अच्छी प्रैक्टिस कर ली है तुम लोगों ने, बहुत सारा बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो देखो जरा, तो x tending to one पे देखो जरा, नीचे मेरे पास है log थ्री एक्स, बेस में है थ्री, एक्स अगर वन को टेंड करेगा तो ये वाला पार्ट तो जीरो को टेंड करेगा, सॉरी ये वाला पार्ट तो वन को टेंड करेगा। क्यों? क्योंकि ये एक मिनट एक मिनट, x tending to one है, x tending to one है, x जब वन को टेंड करेगा तो लॉग के अंदर three base to the base three बन जाएगा, यानी वन को टेंड कर रहा है, और log x to the base, log three to the base x, x अगर वन को टेंड करेगा तो ये वाला पार्ट इन्फिनिटी को टेंड करेगा। कैसे सर, नहीं समझे? Log three to the base x को मैं लिख सकता हूं log three divided by log x, base changing theorem, और x जब वन को टेंड करेगा तो ये वाला पार्ट जीरो बनेगा, ये जीरो बनेगा, यानी पूरा पार्ट इन्फिनिटी बनेगा। तो ये फॉर्मेट वन की पावर इन्फिनिटी वाली ही फॉर्मेट है। वन की पावर इन्फिनिटी वाली अगर फॉर्मेट है तो मैं फिर से वही कर लेता हूं, e की पावर में log three to the base x बाहर निकाला और log three x to the base three में से वन घटा दिया, क्या फायदा होगा? Log three to the base x, ये देखो ये दो मल्टीप्लाई में हो रहे हैं, थ्री और एक्स मल्टीप्लाई में हो रहे हैं, तो ये बन गया log three to the base three plus में बन गया log x to the base three minus one एक अपन ने किया था, log three to the base three की वैल्यू वन, वन से वन कैंसिल, क्या बचा? कुछ जाना पहचाना है क्या? Log three to the base x multiplied by log x to the base three. जानते हो क्या, इस दोनों को मल्टीप्लाई करने पर वैल्यू वन आती है, यानी आंसर आया ई के बराबर। बोलो समझे नहीं समझे? उज्जवल का सही आया, इशिता का सही आया, ई स्क्वायर गड़बड़ था, ई स्क्वायर गड़बड़ था। वशिष्ठ का डेटा खत्म हो गया। चलो वशिष्ठ रिकॉर्डिंग देख लेना बेटा, कुछ और बढ़िया क्वेश्चन कराने वाला हूं और L'Hospital rule बताने वाला हूं, सैंडविच थ्योरम बताने वाला हूं, JEE Mains के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं अपन L'Hospital's rule की। जानते हो क्या L'Hospital's rule? इसके पीछे थोड़ी बहुत हिस्ट्री भी है, उस पर चर्चा अपन कभी बाद में करेंगे। This rule is applicable for indeterminate form. कौन कौन सी इनडिटर्मिनेट फॉर्म? सिर्फ जीरो बाई जीरो और इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी के लिए ही एप्लीकेबल है। सिर्फ जीरो अपॉन जीरो या इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी के लिए ही एप्लीकेबल है। होगा क्या कि limit x tending to a पर f x upon g x, अगर ये जीरो अपॉन जीरो की फॉर्मेट बन रही है तो आप ऊपर वाले को अलग से डिफ्रेंशिएट कर देना, नीचे वाले को अलग से डिफ्रेंशिएट कर देना, फिर इस लिमिट की वैल्यू निकाल देना। शायद, शायद नहीं, काफी ज्यादा चांसेस हैं कि लिमिट बहुत सिंपल सी बन जाएगी। अगर स्टिल एक बार डिफ्रेंशिएट करने पर स्टिल अगर ये जीरो बाई जीरो फॉर्म ही बने, then again कर देना डिफ्रेंशिएट, ऊपर वाले को अलग से नीचे वाले को अलग से, डिवीजन रूल मत लगा देना।
डिवीजन रूल मत लगा देना डिफरेंशिएट करते टाइम, ऊपर वाला अलग से डिफरेंशिएट, नीचे वाला अलग से डिफरेंशिएट। कहीं ना कहीं किसी ना किसी पॉइंट पर जाकर कुछ जानी पहचानी फॉर्मेट या सिंपल सी फॉर्मेट बन जाएगी, लिमिट की वैल्यू आ जाएगी। काम की बातें कुछ, काम की बातें क्या है कि जीरो इंटू इन्फिनिटी या इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी की फॉर्मेट भी हो तो उनको आप कुछ जुगाड़ करके जीरो अपॉन जीरो या इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी में कन्वर्ट कर सकते हो। जीरो इंटू इन्फिनिटी मान लो ये इस तरह का बन रहा हो कि जीरो इंटू इन्फिनिटी जो फॉर्मेट बन रही है उसमें जीरो वाला जो पार्ट हो उसको डिनोमिनेटर में ले जाकर वन बाई जीरो वाला टाइप का बना देना, तो ये इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी में कन्वर्ट हो जाएगा। और इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी अगर टाइप की आ रही हो तो एलसीएम लेके एक चीज सिंपल, ऊपर न्यूमरेटर अलग डिनोमिनेटर अलग, तो ये इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी या zero upon zero by zero की फॉर्मेट में दिख जाएगा। L'Hospital rule लगा पाओगे। इनडिटर्मिनेट फॉर्म, ये बड़ा इंपॉर्टेंट, बड़ा ही इंपॉर्टेंट, JEE Mains में पूछा जा चुका है। Indeterminate form of the type one की पावर इन्फिनिटी, इन्फिनिटी की पावर जीरो एंड जीरो की power zero can be reduced to zero into infinity by taking log on both sides, या फिर जो अपन ने पहले फंडा पढ़ा था कि उसको ई की पावर में कन्वर्ट कर दो। दोबारा समझा रहा हूं, ध्यान से देखना। अगर एफ एक्स की पावर जी एक्स टाइप का है, एफ एक्स की पावर जी एक्स टाइप का है और वो इनमें से कोई फॉर्मेट है तो L'Hospital तो नहीं लगेगा, लेकिन अपन इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। इसको अपन लिखेंगे ई की power g x into L N of f x. Multiply में आ गई चीजें। अब मल्टीप्लाई में आई तो काफी चांसेस हैं कि ये जीरो इंटू इन्फिनिटी टाइप का बन रहा होगा, और जीरो इंटू इन्फिनिटी को जीरो अपॉन जीरो या इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी कैसे बनाना है वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। करें क्वेश्चन, करें भैया, करें क्वेश्चन L'Hospital के ऊपर। L'Hospital rule बड़ा ही इंटरेस्टिंग। चलो क्वेश्चन करते हैं L'Hospital के ऊपर। एक्स की power x, limit x tending to zero plus x की पावर एक्स। देखते हैं जरा कौन जवाब दे पाता है मुझे। हाँ, L'Hospital का इस्तेमाल करना है, लेकिन ना तो ये जीरो बाई जीरो फॉर्म है, ना ये इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म है। मैंने आपको हिंट दिया है कि आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो जीरो बाई जीरो या इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी में। लक्ष्य का आया वन। इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी इस टाइप से समथिंग माइनस समथिंग, और ये अगर इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी बन रहा है तो एलसीएम ले लेना। एलसीएम लेने पर न्यूमरेटर अलग हो जाएगा, डिनोमिनेटर अलग हो जाएगा, ये अपने आप इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी की फॉर्म बन जाएगी। ठीक है, शायद से एक है, zero raise to power zero है, बिल्कुल सही कह रहे हो। रणवीर कंफ्यूज है कि वन आएगा या नहीं आएगा। जीरो, संजय का आया वन, रणवीर का आया वन। और आज बहुत सारे नए नए बच्चों का आंसर आ रहा है। Ranveer, Sanjay, I think you are new people, और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि तुम आज शायद पहली क्लास में आए हो, तुम्हारा पहले नाम देखा नहीं मैंने और तुम्हारा जवाब सही आ रहा है। Well done. Zero raise to zero तो ठीक है बेटा, लिमिट की वैल्यू क्या आएगी? जीरो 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 जीरो, नहीं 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 नहीं, जीरो नहीं आएगी, जीरो नहीं आएगी, ई भी नहीं आएगी, आंसर आएगा वन। गोविंद का गड़बड़ है, दीपक का सही है, एस के का भी सही है, एम टी का भी सही है। रणवीर स्टार्टिंग से तो नहीं, शायद लास्ट क्लास में तुम्हारे कुछ जवाब आए थे, आज तुम्हारे काफी जवाब आ रहे हैं। तेजस का जवाब आज पहली बार आया है, अंकित के कई जवाब आ चुके हैं। ई की पावर जीरो क्या होता है हमारे बेटा? ई की पावर जीरो वन होता है। इसी तरह का भी सही जवाब आ रहे हैं आज, बहुत बढ़िया। गुड इवनिंग विजी। चलो करूं मैं सॉल्व, ध्यान से देखना। ये जीरो की पावर जीरो फॉर्मेट है, तो मैंने क्या कहा, ई की पावर में कन्वर्ट कर लो। ई की पावर में limit x tending to zero, ये बन जाएगा x into L N x. ठीक है, ये स्टेप तो समझते हो ना। अब सिर्फ इतने पार्ट को सॉल्व कर लेता हूं, बाद में इसको ई की पावर में चढ़ा दूंगा। सिर्फ ये वाला पार्ट सॉल्व कर रहा हूं मैं, limit x tending to zero x into L N x. ध्यान रहे x tending to zero plus क्यों था, क्योंकि नेगेटिव जो जीरो है वो तो डोमेन में ही नहीं है एल एन एक्स में, इसलिए x tending to zero plus था। अब ये तो जीरो को टेंड कर रहा है और एल एन एक्स इन्फिनिटी को टेंड कर रहा है। एल एन एक्स का ग्राफ ये वाला, तो इनफैक्ट ये माइनस इन्फिनिटी को टेंड कर रहा है, तो ये जीरो इंटू इन्फिनिटी की फॉर्मेट है। ध्यान से देखते जाना जिनको समझ में नहीं आया था। जीरो इंटू इन्फिनिटी को मैं कन्वर्ट कर रहा हूं इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी में। कैसे? Limit x tending to zero plus x into L N x को मैं लिखने जा रहा हूं limit x tending to zero plus L N x को मैंने ऊपर छोड़ दिया और जो एक्स था उसको नीचे लाके मैंने वन बाई एक्स कर दिया। समझे कि ना समझे? समझे कि ना समझे? लॉग लेके होगा, लॉग लेके भी हो सकता है, बिल्कुल ठीक। This is equal to limit x tending to zero plus. देखो अब ये इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी की फॉर्मेट आ चुकी है, तो मैं क्या करने वाला हूं, L'Hospital लगाने वाला हूं, डिफरेंशिएट करने वाला हूं। एल एन एक्स का differentiation one by x, one by x का differentiation minus one by x square. तो ये limit x tending to zero plus में एक एक्स तो कैंसिल हुआ, बचा सिर्फ एक अकेला एक्स बच गया, और एक्स टेंडिंग टू जीरो पे ये जीरो ही तो बनेगा। लेकिन आंसर जीरो नहीं है भाईला, आंसर जीरो नहीं है, आंसर तो ई की पावर जीरो है। ये ई की पावर में था ना सारा कुछ, और ई की पावर जीरो का मतलब वन, यानी कि आंसर आया वन के बराबर। समझ गए? लिमिट में एल एन नहीं लेंगे क्या? समझा नहीं मैं। ई की पावर में सारा कुछ लेंगे ना अपन, एक्स एल एन एक्स बना दिया।
जीपी सही था आंसर, गॉट इट? जे आई तुम्हें को डाउट है क्या बेटा? जे आई तुम्हारा कोई डाउट मैं समझ नहीं पा रहा हूं। एल एन वाला स्टेप दोबारा समझाऊं। देखो एफ एक्स की power g x, this is also equal to e की power g x into L N of x, ठीक है। ये प्रॉपर्टी होती है एल एन की। वन बाई एक्स कैसे आया सर? क्या मैं इधर देख लो, यहां पे देख लो, जो ये एक्स एल एन एक्स था ना, x is same as one upon one by x. बोलो ये स्टेप समझ में आता है क्या? One upon one by x, x के बराबर ही तो आएगा। ग्राफिकल अप्रोच, बहुत सारे बच्चों को ग्राफ एक्स की पावर एक्स का ग्राफ बनाना नहीं आता बेटा, और वो जो ग्राफ आप बनाओगे एक्स की पावर एक्स का, उसमें भी तो आपको ये पता करना पड़ेगा कि एक्स जब जीरो को टेंड कर रहा है तो एक्स की पावर एक्स जीरो वन को टेंड कर रहा है। ये लिमिट से ही तो निकल के आता है ग्राफ, जो स्टार्टिंग पॉइंट है ग्राफ का कि जीरो पे वैल्यू वन आएगी और उसके बाद बढ़ती जाएगी, ये लिमिट से ही तो निकल के आता है। और वो लिमिट L'Hospital का इस्तेमाल करके ऐसे एक्स एल एन एक्स में कन्वर्ट करके निकलती है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। एक और बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल, एन एक नेचुरल नंबर है, एक्स की power n divided by e की power x. Pradyumna got it, well done. Limit है एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी। अगर छोटा दिख रहा हो तो मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूं इसको। क्वेश्चन है, क्वेश्चन है limit x tending to infinity x की power n divided by e की पावर एक्स। लिख दिया, लिख दिया। ई की पावर एक्स का ग्राफ ये होता है बेटा, ये होता है y इक्वल टू ई की पावर एक्स का ग्राफ। प्रभास का जीरो आ रहा है, एन फैक्टोरियल आ रहा है पी आर का। देखो ऐसे अगर कंटिन्यू वॉचिंग ऑन ट्विच आ रहा है तो तुम एक बार ट्विच पे जाके वहां पे देख लो, बस वहां इतना नुकसान है कि तुम चैट नहीं कर पाओगे, लेकिन जो मैं बातें पढ़ा रहा हूँ वो सारी ट्विच पे दिख जाएंगी तुम्हें। सेम है जैसे यूट्यूब पे स्ट्रीमिंग करते हैं तो यूट्यूब पे दिखता है, उसी तरह से अपन जो स्ट्रीमिंग कर रहे हैं वो ट्विच के ऊपर कर रहे हैं, तो ये चीज़ आपको ट्विच के ऊपर भी दिखेगी, बस वहाँ चैट वाला ऑप्शन नहीं होगा। अरविल का जीरो आया, जीपी का वन आया, गड़बड़ लग रही है कुछ कुछ। रोहन का वन आया, आज तुमने जवाब तो बहुत सारे सही दिए, लेकिन n factorial sir zero confirm sir, के ये कह रहा है सर कंफर्म है, वन बाई ई भी आया। इस क्वेश्चन में तुमने आंसर गड़बड़ दे दिया यार। आज तुमने हालांकि बहुत सही से आंसर दिए, बड़े अच्छे से क्वेश्चन जिनकी मुझे उम्मीद नहीं थी या उम्मीद कम थी, उसमें भी बहुत सारे बच्चों ने सही जवाब दिए, लेकिन इस वाले क्वेश्चन में तुम सब लोग, सब लोग नहीं, बहुत सारे लोग फंस गए। ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, समझाने जा रहा हूं। पहले तो ये समझना जरूरी सबसे पहले कि ये इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी की फॉर्मेट है, ये तो समझ में आता होगा आपको। एक्स भी इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, ई की पावर एक्स भी इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, तो इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी तो डिफरेंशिएट कर दूं, डिफरेंशिएट करूंगा तो बनेगा limit x tending to infinity n into x की power n minus one divided by e की पावर एक्स। अभी भी ये इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी की फॉर्मेट है, फिर से डिफरेंशिएट कर देता हूं, limit x tending to infinity n into n minus one into x की पावर एन माइनस टू, नीचे तो अभी भी ई की पावर एक्स ही आएगा डिफरेंशिएशन, अभी भी ये इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी की फॉर्मेट है, यानी कि मैं डिफरेंशिएट करता जाऊंगा और n into n minus one into n minus two तब तक डिफरेंशिएट करता जाऊंगा जब तक लास्ट में टू आएगा, फिर बचेगा एक एक्स, स्टिल नीचे तो फिर भी e की पावर x ही बचा हुआ होगा, limit x tending to infinity. ये वाला स्टेप समझ में आएगा, जल्दी से बताना कि डिफरेंशिएट करता जाऊंगा, x की पावर कम होते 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 लास्ट में x की पावर सिर्फ एक बच जाएगी। यहां तक ये वाला, ये वाला स्टेप समझ में आया कि नहीं आया? यस और नो? यस। तो अभी भी तो ये इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी की फॉर्मेट है, तो मैं एक बार और डिफरेंशिएट करूंगा। एक बार और डिफरेंशिएट करते ही ऊपर तो n into n minus one into n minus two, कहां तक, three into two into one तक, x तो गायब हो जाएगा, लेकिन बेचारा e की पावर x तो अभी भी नीचे पड़ा हुआ है। अब तो ऊपर वाली चीज फाइनाइट आएगी, लेकिन नीचे अभी भी इनफाइनाइट ही है, यानी लिमिट की वैल्यू आएगी जीरो। ट्वाइस एक्स कैसे आया, मैं ये बता रहा हूं कि डिफरेंशिएट करते करते x की पावर बाहर आती जाएगी, लास्ट में करते करते एक्स क्यूब बच जाएगा, उसको डिफरेंशिएट करोगे तो टू एक्स स्क्वायर बच जाएगा, उसको और डिफरेंशिएट करोगे तो लास्ट में <clears throat> सॉरी ये थ्री एक्स स्क्वायर बच जाएगा, उसको और डिफरेंशिएट करोगे तो लास्ट में टू एक्स बचेगा, उसके बाद एक बार और डिफरेंशिएट। समझ गए? बताना ये वाला क्वेश्चन दोबारा समझाना है क्या? बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत सारे बच्चों ने गलत किया था, कईयों ने वन लिखा, कईयों ने जीरो लिखा, कईयों ने एन फैक्टोरियल लिखा, जिनका एन फैक्टोरियल आया था उनका गड़बड़ है, समझ गए ना? चलें क्या आगे, आगे बढ़े? आ गया, चलो आगे बढ़ते हैं। एक और क्वेश्चन आपके सामने, limit x tending to zero, sine के अंदर समथिंग डिवाइड बाय समथिंग। ये JEE Mains का वो वाला क्वेश्चन है जो L'Hospital से खटाक से हो जाएगा, खटाक से। देखें जरा कितना जल्दी आंसर निकाल पाते हो।
आज लिमिट के कई जब कोई कई क्वेश्चनों का आंसर आपने बहुत बढ़िया दिया है। कौन सा पार्ट रिपीट करना है बेटा? ज़ीरो आंसर। लास्ट में आते आते तुमने यार रायता फैला दिया। शुरू के कई सारे कई सारे जवाबों, सवालों का जवाब तुमने सही दिया, लगभग सभी बच्चों ने सही दिया, फिर कुछ क्वेश्चन ऐसे आए, कुछ बच्चों के गलत आंसर आए। अब तो यार तुम सभी लोग गड़बड़ कर रहे हो यार। बैम में तो नहीं आ गए हो? बैम तो नहीं हो गए कि हाँ लिमिट के क्वेश्चन तो हम कर ही लेंगे। बैम में मत आ जाना, बैम में आते ही काम खराब हो जाएगा। अंकित का वन आया, एम आर का माइनस पाई आया, के एस का पाई आया, के ए का हाफ आया। भांति भांति यह कबीरा इस दुनिया में भांति भांति के लोग और भांति भांति के उत्तर। वशिष्ठ is back, Arvil का पाई आया है, आर ए का पाई आया है, हर्षित का वन आया, एम टी का पाई आया, पाई बाई टू पाई, बस हो गया है, जीरो आ रहा है ना यार, ना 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 ना, मजा नहीं आएगा। अंकित का सही जवाब है, कई सारे बच्चों का सही जवाब है, correct answer is equal to pi. Utkarsh का भी पाई आया, माइनस पाई गड़बड़ है। चलो ध्यान से देखना और ध्यान से समझना। सबसे पहला काम, x को जीरो डाल के देखो, x को जीरो डाला तो साइन के अंदर पाई और कॉस एक्स की वैल्यू वन, डिवाइड में जीरो है कि नहीं है, जीरो बाई जीरो की फॉर्मेट, क्योंकि साइन जीरो जीरो होता है। लेकिन इसको मैं वन नहीं बोल सकता हूं, वन नहीं बोल सकता हूं क्योंकि साइन के अंदर जीरो नहीं बन रहा है। अगर साइन के अंदर जीरो बनता और सेम चीज डिवाइड में आ रही होती तब तो मैं वन कह सकता था, लेकिन फिलहाल साइन के अंदर पाई बन रहा है राजा बेटे। कॉस एक्स की वैल्यू, एक्स को जीरो डालने पर कॉस एक्स तो वन हो गया, लेकिन साइन के अंदर पाई बन रहा है। ये बहुत ही मिस्टेक का पॉइंट है, बहुत सारे बच्चे यहाँ पे गलती करते हैं कि साइन के अंदर ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट है सर तो वन आना चाहिए। वो स्टैंडर्ड फॉर्मेट तब बनती है जब साइन के अंदर भी जीरो बन रहा हो, फिलहाल साइन के अंदर पाई बन रहा है। समझ गए गलती? गलती समझ में आई? तो सॉल्व करने जा रहा हूं मैं using L'Hospital rule. L'Hospital rule अगर मैंने लगाया, L'Hospital rule लगाते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं जरा, तो limit x tending to zero, sine का डिफरेंशिएशन कॉस, अंदर pi cos square x as it is पड़ा हुआ है। फिर चेन रूल के हिसाब से मैं अंदर गया तो पाई कॉस स्क्वायर एक्स का डिफरेंशिएशन पाई तो पड़ा हुआ है, कॉस स्क्वायर एक्स का differentiation two cos x into minus के साथ sine x divided by x square का डिफरेंशिएशन टू एक्स। समझ गए? अब तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है, टू से टू कैंसिल हुआ और क्या minus sine x upon x इस पूरे पार्ट को मैं डायरेक्टली माइनस वन बोल दूं? समझते हो ये तो बाकी सब जगह एक्स को जीरो डालूंगा तो ये तो वन हो गया, एक्स को जीरो डालूंगा तो ये वन हो गया, बचा कॉस पाई। समझे क्या? ये वाला कॉस जीरो हो गया वन, तो बचा कॉस पाई, एक ये वाला पाई बचा और एक ये वाला माइनस वन बचा। कॉस पाई की वैल्यू बोलो माइनस वन, और minus one into minus one one, बच गया सिर्फ पाई के बराबर। बहुत ही आसान सवाल था। ऊपर नीचे पाई को पाई कॉस स्क्वायर एक्स से मल्टीप्लाई नहीं कर सकते बेटा, क्योंकि साइन के अंदर वाली चीज जीरो को टेंड करनी चाहिए, अंदर वाली चीज तो पाई को टेंड कर रही है। आंसर भले आ रहा उससे, लेकिन ऐसी ये इस तरह की टेक्निक कभी दोबारा गलती करा सकती है। ये मिस्टेक वाला पॉइंट समझे क्या, जो तुम कह रहे हो कि ऊपर नीचे पाई कॉस स्क्वायर एक्स से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, वो गड़बड़ है, गलती है। वो तभी होगा जब साइन के अंदर वाली चीज जीरो को टेंड कर रही हो। फटाफट से आगे बढ़ते हैं। हाँ ये वाला लिख सकते हैं अपन, ये बिल्कुल लिख सकते हैं, वो मेथड बिल्कुल सही है। आर एस तुम्हारा मेथड बिल्कुल सही है, लेकिन L'Hospital से थोड़ा जल्दी आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सैंडविच थ्योरम की। सैंडविच थ्योरम, सैंडविच बन गया, कोई एक चीज फंस गई दो चीजों के बीच में। ध्यान से सुनना, ध्यान से देखना। अगर ऐसा हो रहा हो, suppose this is h x, this is f x and this is g x, और पूरे इंटरवल में जो है एच एक्स सबसे बड़ा है, एफ एक्स उन दोनों के बीच में लाई कर रहा है, यानी एफ एक्स का सैंडविच बन गया बेचारे का। ये एच एक्स और जी एक्स उनके बीच में फंस गया एफ एक्स। और अगर ऐसा हो रहा हो कि limit x tending to a पर एच एक्स की लिमिट और limit x tending to a पर जी एक्स की लिमिट अगर सेम आ रही हो, तो फिर limit x tending to a पर एफ एक्स की लिमिट भी सेम ही आएगी। जानते हो कि नहीं जानते हो? जानते हो? क्वेश्चन करें डायरेक्टली, डायरेक्टली क्वेश्चन करें। सैंडविच थ्योरम जानते हो या और डिटेल में समझाऊं? क्वेश्चन दूं डायरेक्ट क्वेश्चन चले? चलो करो जरा ये वाला सवाल, x square into sine of one by x limit x tending to zero. और डिटेल क्वेश्चन के थ्रू और समझा दूंगा, ठीक है। डिटेल जो बच्चे पूछ रहे हैं उनको क्वेश्चन के थ्रू और समझा दूंगा और क्लियर हो जाएगा। बताओ जरा क्या आएगा फटाफट से।
आर एस का आया जीरो, और, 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 और हाँ जीपी और डिटेल में समझाऊँगा, क्वेश्चन के थ्रू समझा दूँगा तो अभी एक बार में समझ में आ जाएगा। रोहन का जीरो आया, आर एस का जीरो आया, अंकित का जीरो आया, अरविल का जीरो आया। Zero is the correct answer my friend. जिनको सैंडविच थ्योरम में प्रॉब्लम है थोड़ी सी ध्यान से समझना। सैंडविच थ्योरम ये बोलती है कि अगर कोई फंक्शन की वैल्यू दो फंक्शंस के बीच में अगर लाई कर रही हो, ध्यान से सुनना, किसी फंक्शन की वैल्यू इन दोनों फंक्शन के बीच में लाई कर रहे हो और limit x tending to a पर एच एक्स की वैल्यू और limit x tending to a पर जी एक्स की वैल्यू अगर ये दोनों सेम आ रही हो तो फिर limit x tending to a पर एफ एक्स की वैल्यू भी वही आएगी। क्यों? क्योंकि एफ एक्स उनके बीच में लाई कर रहा था। देखो ना, एफ एक्स, ये रहा एफ एक्स, ये एफ एक्स इनके बीच में लाई कर रहा था, तो जब एक्स की तरफ पहुँचते पहुँचते एच एक्स भी वही वैल्यू ले रहा है और जी एक्स भी वही वैल्यू ले रहा है, तो ऑब्वियसली एफ एक्स उनके बीच में लाई कर रहा है, यानी एफ एक्स की लिमिट भी वही आएगी। इसका यूज कैसे करना है? यूज ऐसे करना है कि देखो x square into sine one by x कोई स्टैंडर्ड फॉर्मेट नहीं है, लेकिन ये कंफर्म है कि साइन वन बाई एक्स की वैल्यू वन और माइनस वन के बीच में रहेगी। अग्रीड? इनइक्वालिटी में किसी भी पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई करूँ तो इनइक्वालिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो मैं सबको एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो ये बन गया माइनस एक्स स्क्वायर, ये बन गया x square into sine of one by x, और ये बन गया एक्स स्क्वायर। ध्यान से देखो ये सैंडविच बन चुका है, ये वाला फंक्शन इन दो फंक्शनों के बीच में सैंडविच बन चुका है, और इस वाले फंक्शन की limit x tending to zero कितनी आ रही है? लिमिट जीरो ही तो आ रही है भाई। इस वाले फंक्शन की भी limit x tending to zero कितनी आ रही है मेरे भाई? जीरो ही तो आ रही है। इसका मतलब इस वाले फंक्शन की लिमिट भी जीरो ही आनी पड़ेगी अकॉर्डिंग टू सैंडविच थ्योरम। निकालने की टेक्निक थी ये सैंडविच थ्योरम का इस्तेमाल। <coughs> ठीक है भाई, हाँ ये लास्ट टॉपिक है बेटा, दो क्वेश्चन और करते हैं फटाफट से। ये क्लियर हुआ? जिनको सैंडविच थ्योरम में दिक्कत आ रही थी क्वेश्चन के थ्रू समझाया मैंने, समझ गए ना? अब समझ गए, बहुत बढ़िया, समझ में आना चाहिए बस। अगर समझ में आया तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल देने वाला हूँ मैं, देखें किस किस से हो पाता है। बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल, ये लो भैया इंटरेस्टिंग सवाल, ये लो इंटरेस्टिंग सवाल। ये काम करते हैं, एक काम करते हैं, काम करते हैं, इस क्वेश्चन को अपन होमवर्क के लिए रखते हैं। इंटरेस्टिंग सवाल ये भी है, ये भी इंटरेस्टिंग सवाल है, देखो जरा। उस वाले क्वेश्चन को होमवर्क के लिए छोड़ रहा हूँ मैं, ये वाला क्वेश्चन करके बताओ किस किस को चमकता है। JEE Mains 2010 में आया हुआ क्वेश्चन है।
इसको अगर जल्दी से कर दोगे तो वो वाला क्वेश्चन, एक्सपेंशंस का इस्तेमाल JEE Mains में नहीं होगा, कतई नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। अगर एक्सपेंशन की नौबत आई इसका मतलब वो सवाल L'Hospital से भी हो जाएगा। रोहन का वन आया, प्रभास का वन आया। तुक्का मार रहे हो या सही में निकाला है सोच समझ के? कैसे आया वन बताओ जरा। आदित्य का भी वन आया, अंजलि का भी वन आया, नमन का भी वन आया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वन आ रहा है, हर्षित का भी वन आ रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यही मैं देखना चाह रहा था, f x less than two x less than f of three x. चलो ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। एफ जो फंक्शन है वो एक इंक्रीजिंग फंक्शन है और हमेशा पॉजिटिव ही रहता है। इंक्रीजिंग फंक्शन की खास बात जानते हो क्या? इंक्रीजिंग फंक्शन की खास बात यह है कि एक्स वन और एक्स टू, ये है एफ ऑफ एक्स वन और ये वाला है एफ ऑफ एक्स टू। क्योंकि ये इंक्रीजिंग फंक्शन है तो एक्स वन अगर एक्स टू से छोटा हुआ तो एफ ऑफ एक्स वन भी एफ ऑफ एक्स टू से छोटा होगा। क्यों? इंक्रीज कर रहा है तो आगे जाने पर वैल्यू बढ़ जाएगी। अब क्या ये बात आपको हजम होती है कि टू एक्स जो है वो थ्री एक्स से तो छोटा रहेगा और एक्स से बड़ा रहेगा? ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है। एक्स पॉजिटिव है ना, एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे बात कर रहे हैं। और क्योंकि फंक्शन इंक्रीजिंग है यानी एफ ऑफ टू एक्स ये एफ ऑफ थ्री एक्स और एफ एक्स के बीच में सैंडविच बना रहेगा। क्योंकि एफ एक्स एक पॉजिटिव फंक्शन है तो सबको एफ एक्स से डिवाइड भी कर दूं तो भी इनइक्वालिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी एफ ऑफ टू एक्स को एफ एक्स से डिवाइड कर दूं, एफ ऑफ थ्री एक्स को एफ एक्स से डिवाइड कर दूं और एफ एक्स को भी एफ एक्स से डिवाइड कर दूं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बन गया सैंडविच। अब सिर्फ खाना है इसको। इसको देखो ध्यान से, ये तो वन ही है ना, इसको देखो ध्यान से, ये दे रखा है कि ये वन को टेंड करेगा जब एक्स इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा हो। इसका मतलब सैंडविच थ्योरम की वजह से ये वाला पार्ट भी limit x tending to infinity होने पर f of two x upon f x ये भी वन को ही टेंड करेगा। बन गया सैंडविच। एक इंटरेस्टिंग रिजल्ट दिखाऊं क्या? इंटरेस्टिंग रिजल्ट दिखाता हूं, चलो। ऐसा एक एग्जांपल दिखाता हूं आपको, चलो फटाफट से अपन ग्राफ बना के देखते हैं। देखो जो ये था ना, पता चला क्या कौन कौन से ग्राफ बनाए मैंने? मैंने ग्राफ बनाया है e की पावर x का, e की पावर टू एक्स का और e की पावर थ्री एक्स का। E की पावर x का, e की पावर टू एक्स का और e की पावर थ्री एक्स का। देखो ये तो था अपने क्वेश्चन में कि f एक पॉजिटिव इंक्रीजिंग फंक्शन है, e की पावर x positive increasing function है, f of three x, f x और f of two x. ये देखो भैया, ये देखो, अब इनफाइनाइट जाने पर, अभी तो ये तीनों ग्राफ बहुत अलग अलग दूर दूर दिख रहे हैं तीनों ग्राफ। अपन को ये चेक करना है कि क्या ये इनफाइनाइट जाने पर आपस में पास पास आ जाएंगे, क्या पास पास आएंगे तभी तो वैल्यू वन आएगी। मैं जूम आउट कर रहा हूं, जूम आउट कर रहा हूं, अभी तक ये पास में नहीं आए हैं, जूम आउट कर रहा हूं, जूम आउट कर रहा हूं, अब ये देखो तीनों ग्राफ पास में आने शुरू हो गए हैं। यानी x जब बहुत बड़ा हो जाएगा तो ये तीनों ग्राफ एक टाइम पर जाकर बिल्कुल पास पास आ जाएंगे, सेम बन जाएंगे। छोटी वैल्यूज पर तीनों अलग अलग हैं, लेकिन जूम आउट करोगे तो बड़ी वैल्यूज पर जाके तीनों ग्राफ पास पास आ जाएंगे। यही इस क्वेश्चन की खास बात थी। ये सेम सेम चीज इस वाले क्वेश्चन में दी हुई थी कि f of three x upon f x भी वन है और f of two x upon f x भी वन के बराबर है। समझे कि नहीं समझे? समझ गए भैया? तो एक क्वेश्चन मैं होमवर्क के लिए छोड़ रहा हूं आपके लिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। एक मिलेगी डीपीपी, उसमें लिमिट के सवाल होंगे, बड़े इंटरेस्टिंग सवाल होंगे, JEE Mains में जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं उस पर बेस्ड होंगे। आज का लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट था और आने वाले कल का लेक्चर भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अपन पढ़ने वाले हैं मैथमेटिकल रीजनिंग। मैथमेटिकल रीजनिंग में दिक्कत आती है क्या बताना जरा, ये इजीली सॉल्व कर पाते हो? मैथमेटिकल रीजनिंग में दिक्कत आती है, इजीली सॉल्व कर पाते हो? बताओ कल किस तरह से कितनी डिटेल में पढ़ाऊं मैं? मैथमेटिकल रीजनिंग में दिक्कत आती है क्या? नहीं आती है। यस सर आती है। नहीं आता है, दिक्कत आती है। तो फिर कल का लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि मैथमेटिकल रीजनिंग में से एक क्वेश्चन पक्का आता है और वो क्वेश्चन करने लायक होता है। गलती होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं अगर आपको ठीक ठाक आता है तो। बहुत दिक्कत आती है, बहुत दिक्कत आती है। होमवर्क का आंसर मैं नहीं बताऊंगा, नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। आज मुझे तो बड़ा अच्छा लगा, टोटोलॉजी is confusing, तो स-, कल सारे डाउट क्लियर कर लेंगे अपन, सारे डाउट क्लियर कर लेंगे। जो भी तुम्हें रीजनिंग में दिक्कत आती है ना, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाऊंगा मैं, बिल्कुल बेसिक से, बातों बातों में तुम्हें सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, फटाफट से आंसर भी निकाल पाओगे। ट्रूथ टेबल अगर नहीं भी दिक्कत आती है तो भी सारे कुछ समझ जाओगे, ठीक है। इसलिए कल का लेक्चर जरूर अटेंड करना।
कल अपन JEE Mains के क्वेश्चन भी करेंगे और उन क्वेश्चंस को जल्दी कैसे करना है, फटाफट ग्राफ बना के या वेन डायग्राम बना के कैसे कैसे आंसर निकालना है वो भी समझाऊँगा। आज के लिए फिलहाल वक्त हो चला है। आज का लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट था, तुम लोगों ने बड़े अच्छे जवाब दिए, लिमिट के JEE Mains के क्वेश्चन करवाए मैंने, तुम सबने अच्छे जवाब दिए। अब एक बात ध्यान में रखना, जल्दीबाजी मत करना, लिमिट का क्वेश्चन अगर आए तो जल्दीबाजी करोगे गलती हो जाएगी। जैसे आज कुछ क्वेश्चन में तुमने गलती करी थी, ऐसी गलती मत करना। Clear? Thank you very much all of you, good night, bye bye. कल फिर मिलेंगे। अच्छा, कल एक माइक्रो क्लास भी, माइक्रो कोर्स की क्लास भी है दोपहर में तीन बजे। हाँ बिल्कुल, तुम्हें समझ आएगा बेटा, तुम्हें समझ में आएगा, तुम्हें नहीं आता तो भी समझ में आएगा, पक्का समझ में आएगा। लेकिन पूरा लेक्चर अटेंड करना, बीच में मत आना और बीच में भागना भी मत। पूरा लास्ट तक देखोगे तो सारे क्वेश्चन क्लियर हो जाएँगे। माइक्रो, माइक्रो कोर्स की क्लास में कल है इंटीग्रेशन, डेफिनेट इंटीग्रेशन करेंगे कल। कल तीन बजे डेफिनेट इंटीग्रेशन की क्लास है माइक्रो कोर्स, उसको मैं धीरे धीरे पढ़ाऊँगा definite integration. Today's class is super, then tomorrow's class is going to be awesome. You should all be a part of it, ताकि हम फटाफट एक एक करके सारे चैप्टर रिवाइज करते जाएँगे और क्वेश्चंस को फोड़ते जाएँगे, फोड़ते फोड़ते अल्टीमेटली JEE Mains को भी फोड़ डालेंगे। होमवर्क का आंसर नेक्स्ट क्लास में बताऊँगा। Bye bye, good night, well done, best of luck. बहुत बहुत आशीर्वाद सभी बच्चों को। God bless you, good night, bye bye, bye bye. Confidence आ गया ना यार, ये तो मैं कह रहा हूँ, पूरी क्लास अटेंड करो, क्वेश्चन करो, खटाखट आंसर निकालो, कॉन्फिडेंस आएगा ही आएगा। चलो बाय बाय, बाय बाय। अब मुझे एंड करना पड़ेगा session. Bye bye, see you next time, bye bye, good night.
For detailed videos, daily practice problems and live chat, visit academy.amazon.in or download the app.